देखो रिकॉर्डिंग का मैसेज गया है।
यस Ma'am आया है।
Yes ma'am.
अच्छा ठीक है। नाइनटीन नंबर से हम लोग स्टार्ट करेंगे, ठीक है। नाइनटीन नहीं, आई थिंक ट्वेंटी नंबर से होगा, देख लेते हैं एक मिनट। नाइनटीन तक किया हुआ था, ट्वेंटी से हम लोग करना स्टार्ट करेंगे। देखो ये वाला क्वेश्चन काफी इंटरेस्टिंग है। बोल रहा है कि daily in the morning the shadow of Gol Gumbaz falls on Bara Kaman and in the evening the shadow of Bara Kaman falls on Gol Gumbaz exactly. So in which direction is Gol Gumbaz to Bara Kaman, ठीक है। तो यहाँ पर दो स्ट्रक्चर है, एक है गोल गुंबज और एक है बारा कमान, ठीक है। तो यहाँ पर दोनों का शेडो एक दूसरे के ऊपर रिफ्लेक्ट हो रहा है, ठीक है। शेडो जो है एक दूसरे के ऊपर रिफ्लेक्ट होता है और कब किसके ऊपर रिफ्लेक्ट होता है वो बता दिया है, टाइमिंग्स हमें बता दिया है। मॉर्निंग में शेडो जो है गोल गुंबज का शेडो जो है वो बारह कमान पे आता है, ठीक है। तो हम लोग को इसमें थोड़ा सा फिजिक्स पता होना चाहिए। नॉर्मली शेडो किधर बनता है, शेडो हम लोग का जस्ट जिधर सन है, ठीक है, उसके जस्ट ऑपोजिट दिखेगा। जैसे मॉर्निंग में क्योंकि सन ईस्ट के तरफ रहता है तो हम लोग का शेडो हमेशा वेस्ट के तरफ बनेगा, ठीक है। और जब इवनिंग में सन जो है वेस्ट के तरफ चला जाएगा तो हम लोग का शेडो जो है वो ईस्ट के तरफ आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हमें अगर दे-, देखा जाए तो हम लोग अगर बिना ड्रॉ किए भी इसका आंसर आराम से दे सकते हैं। बोल रहा है कि गोल गुंबज टू बारह कमान, मतलब गोल गुंबज से अगर देखे तो बारह कमान का, सॉरी गोल गुंबज टू बारह कमान, बारह कमान से गोल गुंबज का डायरेक्शन क्या है, so in which direction is Gol Gumbaz to Bara Kaman बोला है। तो एक बार हम इसको ड्रॉ करके ही दिखाते हैं। बोल रहे हैं कि मॉर्निंग में shadow of Gol Gumbaz falls on Bara Kaman. पहले हम एक गोल गुंबज और एक बारह कमान बना लेते हैं, ठीक है। लेकिन क्वेश्चन ये है कि गोल गुंबज हो या बारह कमान किधर बनाना है, क्योंकि हमें तो डायरेक्शन के हिसाब से चलना है, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, फिर उसके बाद अलग डायरेक्शंस तो रहता ही है, सब डायरेक्शंस जो है। तो अगर यहाँ पर अगर हमें बोल रहा है कि गोल गुंबज का जो शेडो है वो बारह कमान पे सुबह आता है, मॉर्निंग में आता है, तो इसका मतलब मॉर्निंग अगर देखें, मॉर्निंग टाइम में ये ईस्ट साइड है। अगर हम लोग डायरेक्शन टेस्ट देखते हैं तो ये ईस्ट, ये वेस्ट, ये नॉर्थ और ये साउथ होता है, ठीक है। तो ईस्ट में सन राइजेस ईस्ट होगा, तो यहाँ पर ईस्ट साइड में हो गया हम लोग का, ये मान लो ईस्ट, इसको थोड़ा सा नीचे कर देते, कोई प्रॉब्लम नहीं, ऐसे ईस्ट बना लेते हैं, ठीक है। ये यहाँ पर।
ठीक है। अच्छा, अब अगर मॉर्निंग में किसका शैडो किस पे आता है, shadow of Gol Gumbaz falls on Bara Kaman. तो गोल गुंबज का जो शैडो है वो बारह कमान पे आता है, तो इसका मतलब गोल गुंबज ईस्ट में है तभी उसका शैडो जो है बारह कमान पे आ रहा है, ठीक है, क्योंकि मॉर्निंग में जिसका शैडो दूसरे स्ट्रक्चर पे आ रहा है तो वो शैडो ईस्ट के साइड है, क्योंकि मॉर्निंग में ईस्ट के साइड में अगर हम लोग रहेंगे तो हम लोग का शैडो जो है वेस्ट के साइड में आएगा। तो इसका मतलब गोल गुंबज, सपोज ये है गोल गुंबज, सपोज ये है गोल गुंबज, ठीक है, इसका शैडो ये बना लिया मैंने बारह कमान, ठीक है, ये सपोज है बारह कमान, तो इसका शैडो सुबह यानी मॉर्निंग में ईस्ट में, फिर से देखो पढ़ने से रिलेट कर पाओगे, daily in the morning the shadow of Gol Gumbaz, Gol Gumbaz का शैडो तभी बनेगा अगर वो ईस्ट साइड में है, क्योंकि मॉर्निंग में शैडो तभी बनेगा अगर कोई ईस्ट में खड़ा है, ठीक है। तो इसका शैडो किस पे आता है, इसका शैडो आ जाता है, ये इस तरह से शैडो बन जाता है यहाँ पर, सपोज यहाँ पर ये शैडो बन गया, ठीक है। अच्छा, फिर नेक्स्ट क्या बोल रहा है, and in the evening, evening का बात जब हुआ तो ये सन का पोजीशन चेंज होके इधर आ जाएगा, सन का पोजीशन चेंज होके इधर आ गए, ठीक है। अब सन इधर है, अब शैडो ऑफ बारह कमान, नॉर्मल सा बात है, अब ये बारह कमान का शैडो इस पे जाएगा क्योंकि इधर से जो है लाइट रिफ्लेक्ट हो रहा है, ठीक है। तो ये जो है ये यहाँ पर इसका शैडो जो है हम यहाँ पर ऐसे दिखा देते हैं, शैडो ऐसे बन रहा है, ठीक है। ड्रॉ करना जरूरी नहीं है, हम जस्ट समझाने के लिए कर रहे हैं, हमें ड्रॉ करना ऐसा कोई मैंडेटरी नहीं है, वैसे भी एमसीक्यू है तो ड्रॉ कोई देखेगा भी नहीं, जस्ट समझने के लिए। तो ये शैडो यहाँ पर बन गया, तो इससे मैंने शैडो दिखाया, ठीक है। तो यहाँ पर एग्जैक्टली uh, उसी तरह से बन रहा है, तो ठीक है, मेरा एग्जैक्टली तो हुआ नहीं है ड्रॉ, कोई बात नहीं। So in which direction is Gol Gumbaz to Bara Kaman, ठीक है। तो ये क्या है, ये है, ये भी लिख लेते हैं बारह कमान। तो कौन से डायरेक्शन में है, कौन से डायरेक्शन में है गोल गुंबज, बारह कमान के तरफ से देखो तो कौन से डायरेक्शन में है गोल गुंबज, यही क्वेश्चन पूछ रहा है। देखो, so in which direction is Gol Gumbaz, Gol Gumbaz कौन से डायरेक्शन में है, लेकिन किसके हिसाब से, टू बारह कमान, बारह कमान पे खड़े होके देखो या बारह कमान के तरफ से देखो तो गोल गुंबज कौन से डायरेक्शन में है, ये पूछा जा रहा है। बोलो कौन से डायरेक्शन में है, बताओ तुम लोग कौन से डायरेक्शन में है।
Eastern.
East, correct, eastern side, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे लिखा हुआ है उस पर हम लोग टिक कर देंगे, तो ये हो गया ये ठीक है, तो ट्वेंटी, तो ट्वेंटी का देख लेते हैं ऑप्शन हम लोग का ए, ठीक है, ट्वेंटी का ऑप्शन ए सही है, ठीक है। अच्छा फिर नेक्स्ट देखते हैं ट्वेंटी वन। अच्छा ट्वेंटी वन यहाँ पर क्या बोला है देखो, ट्वेंटी वन में Ashok went eight kilometre south and turned west. तो अशोक बोल के कोई है जो एट किलोमीटर साउथ में गए और वेस्ट में टर्न हो गए, तो अशोक साउथ में आ रहा है यानी नीचे की तरफ, साउथ नीचे है, सपोज ये है टेन किलोमीटर, तो Ashok went ten kilo, sorry eight kilometre ना, अच्छा गलत लिख दिया मैंने। अच्छा देखो अब क्या बोल रहा है, Ashok went eight kilometre south and turned west. अब वेस्ट में टर्न होना है, अब ये ऐसे हैं तो मतलब ये ऐसे खड़े हैं, ये हम लोग इमेजिन कर सकते हैं। अब इनको किधर टर्न लेना है, इनको टर्न लेना है वेस्ट में, वेस्ट मतलब इधर हो जाएगा, ये वेस्ट साइड है। वेस्ट साइड में देखो जब हमें राइट लेफ्ट बोलता है तो ज्यादा सोचना पड़ता है, लेकिन ईस्ट वेस्ट बोलेगा तो हम लोगों को ज्यादा सोचना नहीं पड़ता है। लेकिन मैक्सिमम क्वेश्चन अगर देखोगे तो राइट लेफ्ट ही दिया हुआ है, ईस्ट वेस्ट बहुत कम क्वेश्चन में ही दिया हुआ रहता है। अच्छा अब turn west and walk three kilometre, तो वेस्ट में टर्न होके तीन किलोमीटर, तो अगर ये डिस्टेंस एट किलोमीटर दिखा रहे हैं तो ये लगभग थ्री किलोमीटर अप्रोक्सीमेशन में कर सकते हैं, ठीक है, ये थ्री किलोमीटर डिस्टेंस हो गया। तो अब ये ऐसे करके आ, इनका जो पोजीशन है ऐसे बन जाएगा। And again turn north and walk five kilometre, फिर नॉर्थ में गए और फाइव किलोमीटर चले, नॉर्थ मतलब अप साइड, नॉर्थ मतलब अप, अप में नॉर्थ है, तो फाइव किलोमीटर, तो ये अगर एट किलोमीटर है तो और ये मैंने अगर थ्री किलोमीटर लिया हुआ है तो ये थ्री, ये फाइव यहाँ तक ले लेते हैं, ठीक है, चलो ये फाइव किलोमीटर मान लेते हैं, ये हो गया फाइव किलोमीटर नॉर्थ की तरफ। अभी ये ऐसे है, इनका पोजीशन ऐसे है। अच्छा, he took a final turn to east and walk three kilometre. अब ये फाइनली देखो, अब मैंने क्यों बोला था कि ये जो डिस्टेंस है ये बिल्कुल सही सही लेना चाहिए। अब अगर ये ईस्ट में टर्न करें, ईस्ट तो इधर है, ईस्ट इधर है, तो तीन किलोमीटर जाएँगे, यानी ये पूरा ऐसे थ्री किलोमीटर कवर हो गया, थ्री किलोमीटर कवर हो गया, ईस्ट साइड में इन्होंने टर्न ले लिया। अब ये ऐसे यहाँ पर खड़े हैं, ठीक है। अच्छा अब यहाँ पर क्या बोल रहा है, in which direction was Ashok from the start starting point. Starting point से अगर देखें, स्टार्टिंग पॉइंट उनका क्या था, ये वाला था, यहाँ से स्टार्ट किए थे। स्टार्टिंग पॉइंट से अगर हम लोग देखें तो बोल रहा है कि कौन से डायरेक्शन में अभी वो है, तो स्टार्टिंग पॉइंट से बताओ कि अभी वो कौन से डायरेक्शन में है। स्टार्टिंग पॉइंट से अगर हम लोग देखें तो वो कौन से डायरेक्शन में है, बता सकते हो? ऑप्शन देखो, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, सारा ऑप्शन ही दिया हुआ है। बोलो स्टार्टिंग पॉइंट से अगर देखें तो वो कौन से डायरेक्शन में है।
बोलो जो भी।
Ma'am south.
हाँ, और एक बार बोलो।
South.
South, south, south मतलब ऑप्शन डी। चलो देखते हैं साउथ आंसर है कि नहीं है। Twenty two, sorry twenty one, twenty one का डी, ट्वेंटी वन का डी, साउथ ही हो रहा है, है ना। अभी वो इनका डायरेक्शन किधर है, यहाँ से देखेंगे तो साउथ की तरफ, तो ये डी हो गया साउथ। देखो क्या बोला था, Ashok went eight kilometre south, eight kilometre वो साउथ की तरफ आए, मतलब नीचे की तरफ आए, ठीक है। एंड फिर टर्न वेस्ट हो गया, वेस्ट में उन्होंने टर्न लिया। आफ्टर दैट वो थ्री किलोमीटर गए और फिर नॉर्थ में यानी ऊपर के साइड फिर उन्होंने पाँच किलोमीटर गए, फिर वो फाइनली ईस्ट में टर्न लिया और थ्री किलोमीटर गए। In which direction was Ashok from starting point, अगर स्टार्टिंग पॉइंट से देखें तो कौन से डायरेक्शन में है, तो स्टार्टिंग पॉइंट से अगर हम लोग देखेंगे, वैसे तो वो ईस्ट की तरफ है, लेकिन स्टार्टिंग पॉइंट से अगर हम लोग देखें तो वो साउथ, ये देखो ये नीचे की तरफ आ रहा है ना, साउथ डायरेक्शन में। अच्छा देखो, if X stand on his head with his face toward south, to which direction will his left hand point. तो ये काफी अलग है क्वेश्चन, ठीक है। ऐसा दो क्वेश्चन है, ट्वेंटी टू और ट्वेंटी फोर, तो ये दोनों थोड़ा अलग है। तो बोल रहे हैं कि एक्स जो है वो, अ, स्टैंड ऑन हिज हेड, मतलब जो, अ, एक, अ, योगा पोज होता है, ठीक है, तो, अ, स्टैंड बाय हेड जो योगा पोज होता है जिसको हम लोग शीर्षासन बोलते हैं, ठीक है, तो वो वैसे एक्स जो है वो ऐ-, वैसे खड़े हैं, ठीक है, मतलब वैसे, अ, हेड, हेड स्टैंड है, मतलब अगर हम ड्रॉ करें तो अगर कोई ऐसे पोज में है तो वो कुछ ऐसे देखने में हमें लगेगा, ये देखो ऐसे देखने में, हम यहाँ पर ऐसे फेस बना देते हैं, ठीक है, ये है ना, ये हो गया, ये ऐसे है। अब हमें क्वेश्चन क्या पूछा है, मतलब हेड नीचे के तरफ है, ठीक है, मतलब ये अगर, अ, जो है जमीन है तो यहाँ पर हेड है और ऊपर, ऊपर की तरफ पैर है, ठीक है। तो एक stand on his head with his face toward south, अब इनका फेस जो है वो साउथ के तरफ है, तो अगर फेस इनका साउथ के तरफ है, इन्होंने जो जिस सिचुएशन में ये, आ, मतलब, आ, योगा पोज कर रखा है, इसके हिसाब से इनका फेस अगर साउथ के तरफ है तो बैक किधर होगा, फेस अगर साउथ के तरफ है तो बैक किधर होगा,
Ma'am north.
नॉर्थ, बैक हो जाएगा नॉर्थ साइड में, ठीक है, बैक हो जाएगा नॉर्थ साइड में। अब हमें क्वेश्चन क्या पूछा है, क्वेश्चन हमें पूछ रहा है कि, uh, in which direction his left hand point, तो इनका लेफ्ट हैंड कौन सा डायरेक्शन को, uh, बता रहा है, मतलब, uh, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, इनका लेफ्ट हैंड। अब देखो हैंड जो डायरेक्शन में है या तो वो ईस्ट हो सकता है या तो वो वेस्ट हो सकता है, लेकिन हमें एग्जैक्टली बताना पड़ेगा कौन सा हैंड के बारे में, लेफ्ट हैंड के बारे में, लेफ्ट हैंड कौन से डायरेक्शन में, मतलब लेफ्ट हैंड हमें तो दो ही ऑप्शन दिख रहा है, आइदर ईस्ट होगा और वेस्ट होगा, ठीक है, लेफ्ट हैंड आइदर ईस्ट होगा या फिर वेस्ट होगा, हमें सही आंसर बताना है। तो इस तरह से देखने से तुम लोगों को क्या लग रहा है, बोलो तुम लोगों को क्या लग रहा है, कौन सा लेफ्ट है कौन सा राइट है?
अगर कोई ऐसे आ, है, ऐसे सिचुएशन, ऐसा पोजीशन में है तो बता सकते हो कि कौन सा लग रहा है, कि कौन सा हैंड लेफ्ट है कौन सा राइट है, बोलो। हम एक काम करते हैं, इसको अगर इधर बताना है तो बोलो ट्वेंटी टू वाले साइड, और इधर बताना है तो बोलो ऑपोजिट साइड। ये वाला हैंड, ये वाला पूछ रहा है, बोलो क्या लगता है? गलत हो सकता है, कोई प्रॉब्लम, क्योंकि क्वेश्चन है ही थोड़ा ऐसा। तो बोलो ये कौन सा हैंड लगता है, जो भी लगता है बता सकते हो तुम लोग, हमें यहाँ पर ड्रॉ करके दिखाएंगे उसके बाद सही हो या गलत हो।
मैम ईस्ट साइड होगा।
ईस्ट साइड होगा, लेफ्ट हैंड ईस्ट साइड। अच्छा, तो मतलब ये लेफ्ट बता रहे हो, ये ईस्ट, सॉरी ये राइट बता रहे हो, ठीक है। अगर ये ईस्ट साइड हो रहा है, ये, ये ऐसे है तो ईस्ट साइड ही हो रहा है ना, तो ये ईस्ट अगर है तो ये लेफ्ट। अच्छा, तो देखते हैं ये आंसर सही हुआ है कि गलत हुआ है। देख, देखो अगर कोई ये पोजीशन में आना चाहता है तो पहले वो नॉर्मल ऐसे खड़ा होगा, ठीक है। नॉर्मल अगर कोई ऐसे खड़ा हो रहा है, क्योंकि ये एक योगा पोज है तो इसके लिए एक, अ, मतलब हम लोग क्या बोले, एक अटेम्प्ट लेना पड़ता है। पहले ऐसे खड़े हो जाओ, फिर उसको धीरे धीरे हम लोग क्या करते हैं, टर्न लेते हैं। तो ये देखो अगर कोई ऐसे खड़ा है तो उसका ये देखो फेस किधर है, फेस ऐसे है तो इसका ये लेफ्ट हैंड हो गया, ये राइट हैंड हो गया, क्योंकि कोई हमारे फेस टू फेस खड़ा है तो हम लोगों का राइट हैंड उनका लेफ्ट होता है, लेफ्ट राइट होता है, ठीक है। और इस तरह से सेम लेग भी ऐसे ही होगा, ठीक है। अच्छा, अब ये क्या कर रहे हैं, ये टर्न लेने का कोशिश कर रहे हैं। अब टर्न लिया, अब क्या हुआ, ये ऐसा एक सिचुएशन होगा, मान लो जो स्लो मोशन में फोटो वगैरह तुम लोग कैप्चर करते हो ना, तो उसमें ऐसा होता है ना, ऐसे हो गया फिर उसके बाद टर्न हो गया, तो ये थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं, ठीक है। अब मान लो इनका ये, ये पोजीशन हो गया, ठीक है, ये पोजीशन में ये आ गए, उसके बाद ये पोजीशन ले लेंगे। अगर ये पोजीशन में आ रहा है तो मुझे बताओ कि कौन सा लेफ्ट हैंड है कौन सा राइट। थोड़ा सा इमेजिन करो ऐसे करके अगर वो जा रहे हैं तो ये वाला कौन सा हैंड है, ये लेफ्ट, और ये वाला कौन सा है, ये हो गया राइट, है ना, और ये लेफ्ट लेग और ये वाला राइट, है ना। अब, अब दूसरा वाला कौन सा होगा, दूसरा मूव ये वाला होगा, मतलब अब धीरे धीरे पूरा जो हेड है वो नीचे जा रहा है। तो अगर हेड नीचे जा रहा है, इमेजिन करो, तो ये वाला हैंड कौन सा हो जा रहा है फिर बोलो, ये वाला हैंड क्या लेफ्ट होगा या फिर कुछ और होगा, बोलो। अगर ये थोड़ा सा इमेजिन करना पड़ेगा इस चीज को, ठीक है। इसको इमेजिन करो कि अगर कोई ऐसे करके ट्रांसफर ले रहा है, ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है उसका एक एक पोजीशन का, तो सोचो कि ये लेफ्ट हैंड ऐसे आ गया, अब ये यहाँ से पूरा नीचे जाने वाले हैं, तो बोलो ये कौन सा हैंड होगा, क्या ये लेफ्ट करेक्ट लग रहा है, क्या ये लेफ्ट सही है, बोलो। अगर ये ऐसे अब नीचे जाएंगे, सोचो अगर ये नीचे जा रहे हैं, हम यहाँ पर बना देते हैं, देखो ये नीचे जा रहा है, तो अब ये क्या होगा, अब ये वाला हैंड इधर नहीं आएगा, ये राइट और ये लेफ्ट नहीं होगा, बोलो।
क्या समझ में आया? गल, गलत क्या हो रहा है? वैसे अगर हम लोग देखेंगे तो ये ईस्ट दिख रहा है, ये वेस्ट दिख रहा है, लेकिन हमें तो लेफ्ट राइट पूछा है ना, डायरेक्शन करेक्ट है, ये ईस्ट है ये वेस्ट है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन हैंड कौन सा वाला है? अगर हम लोग सीधे खड़े हैं तो हमारा अगर लेफ्ट हैंड ईस्ट के तरफ है, तो अगर हम लोग पूरा उल्टा हो गए हैं तो उसमें क्या हो जाएगा, उसमें इस तरह से बनेगा ना, ये देखो ये सिचुएशन बनेगा। तो हमें पूछा है कि लेफ्ट हैंड किधर है, ठीक है, तो लेफ्ट हैंड किधर है बोलो, लेफ्ट हैंड कौन से साइड है, फिर कौन सा आंसर होगा बोलो? क्या समझ में नहीं आया ड्रॉ? बोलो कुछ तो बोलो, क्या तुम लोगों को समझ में नहीं आया?
मैम आ गया।
हम्म, तो कौन सा आंसर होगा? लेफ्ट हैंड किधर है?
वेस्ट में।
West, correct, left hand west. अच्छा अर्पिता বুঝতে পারলে?
Yes ma'am.
तो ये वेस्ट यानी ऑप्शन बी, तो देखो वेस्ट यानी ऑप्शन बी, यानी कि ये 22 का ऑप्शन बी। अब हम लोग 23 नंबर करेंगे, तो 23 देखो, I drove east for 5 miles, then drove north 3 miles, then turned to my left and drove for 2 miles and again turned to my left. Which direction I am going now? तो बोल रहे हैं कि I drove east for 5 miles, तो 5 miles east के तरफ, ये ईस्ट हो गया, ठीक है। Uh, then drove north 3 miles, फिर नॉर्थ के साइड 3 माइल्स, नॉर्थ के side 3 miles, then turn to my left and drove for 2 miles. अच्छा, आ, फिर लेफ्ट में 2 माइल्स, तो लेफ्ट अगर कोई ऐसे है, मतलब, आ, यहाँ पर तो आई बोला है, मतलब हम लोग खुद को इमेजिन कर सकते हैं, तो लेफ्ट मतलब इधर जाना है, ठीक है, लेफ्ट मतलब इधर जाना है, और कितना 2 माइल्स। क्यों इधर हुआ? क्योंकि कोई अगर ऐसे खड़ा है तो इसका ये लेफ्ट साइड होगा, नॉर्मल सा बात है। तो यहाँ पर and again turn to my left, और फिर इस सिचुएशन में लेफ्ट में जाना है, तो लेफ्ट मतलब किधर जाएँगे, अप या डाउन बोलो? अगर ऐसे खड़े हैं तो लेफ्ट मतलब किधर जाना है, अप या डाउन? लेफ्ट मतलब किधर होगा बोलो, अप या डाउन होगा बोलो?
डाउन होगा।
डाउन होगा, ठीक है। तो इसका मतलब अभी कौन से डायरेक्शन में जा रहे हैं, बिना आंसर देख के भी हम लोग बोल सकते हैं, ये तो साउथ दिख रहा है, नीचे की तरफ मतलब साउथ हो रहा है। देख लेते हैं क्या आंसर है, साउथ आंसर है, देखते हैं साउथ होगा कि नहीं। 23 का ऑप्शन ए, 23 का ऑप्शन ए, ठीक है।
अच्छा 24 फिर से वही वाला क्वेश्चन आ गया। If a if a stand on his head with his face towards north, थोड़ा सा चेंज कर दिया। देखो यहाँ पर था एक्स, नाम से कोई फर्क नहीं पड़ता है, और इसका फेस था साउथ के तरफ, यहाँ पर बोल रहा है फेस जो है नॉर्थ के तरफ है, ठीक है। तो फिर से एक बार बना लेते हैं। ये देखो क्वेश्चन नंबर 24, यहाँ पर जो हेड स्टैंड में है उनका जो फेस है वो है, फेस जो है नॉर्थ के तरफ, ठीक है। फेस अगर नॉर्थ के तरफ है तो बैक किधर होगा, ऑपोजिट साउथ के तरफ, ठीक है। अच्छा यहाँ पर क्वेश्चन क्या पूछा है, in which direction will his left hand point. अब इनका लेफ्ट हैंड किधर दिख रहा होगा ये पूछा जा रहा है। तो फिर से देखो ये ऐसे खड़े होंगे, ठीक है। अब ये ऐसे खड़े, ये लेफ्ट ये राइट, हम सिर्फ हैंड ही दिखा रहे हैं क्योंकि हैंड के बारे में ही पूछा है। अब ये इस तरह से टर्न हो जाएँगे तो ये बन गया इनका सिचुएशन, ठीक है। अब ये इस तरह से अगर जा रहे हैं, सॉरी ये आ, हाँ ये ठीक ही किया है मैंने, तो ये ऐसे जा रहे हैं तो ये लेफ्ट और ये हो गया राइट, ठीक है। अब ये ऐसे चले गए, तो ऐसे अगर चले गए तो ये राइट हो गया, ये लेफ्ट हो गया। अब हमें पूछा क्या है, मैंने सेम चीजें किया है इसलिए थोड़ा जल्दी किया, देखो सेम चीज ही किया है, देखो यहाँ पर। तो अब हमें क्वेश्चन क्या पूछा है, क्वेश्चन हमें ये पूछ रहा है कि which uh, sorry in which direction will his left hand point, left hand कौन से डायरेक्शन में है, तो लेफ्ट हैंड कौन से डायरेक्शन में है,
ईस्ट।
ईस्ट, ईस्ट डायरेक्शन में होगा। हाँ देखो लेफ्ट हैंड एक्चुअली देखो क्यों, ये देखो वैसे तो ये वेस्ट दिख रहा है, ठीक है, तुम लोगों ने आंसर ईस्ट दिया, सही है, आंसर ईस्ट ही होगा, लेकिन एक चीज सोचो ये तो ईस्ट नहीं है, ये वेस्ट है, फिर आंसर ईस्ट क्यों हो रहा है? देखो ये तो राइट, ये किधर होता है नॉर्मली डायरेक्शन में, ये ईस्ट होता है, ये वेस्ट होता है, ये नॉर्थ होता है, ये साउथ होता है, फिर भी आंसर ईस्ट क्यों हो रहा है? क्योंकि लेफ्ट तो वेस्ट के साइड है, लेफ्ट तो वेस्ट के साइड है ना, फिर भी आंसर ईस्ट क्यों हो रहा है? क्योंकि इनका बैक जो है वो साउथ के तरफ है, ठीक है, और इनका फेस जो है वो नॉर्थ के तरफ है, ठीक है। अगर फेस इधर है तो ये पिक्चर के हिसाब से ये नॉर्थ हो गया तो ये साउथ हो जाएगा, ठीक है। तो अगर नॉर्थ इधर है साउथ इधर है तो फिर ईस्ट वेस्ट भी अपना पोजीशन चेंज करेगा, तो यहाँ पर वेस्ट हो जाएगा और यहाँ पर ईस्ट हो जाएगा, मतलब ये डायरेक्शन इस तरह से बनेगा, क्योंकि इन्होंने जो अभी योगा पोज लिया हुआ है उसके हिसाब से इनका नॉर्थ जो है फेस है, ठीक है, फेस नॉर्थ के साइड है और साउथ के साइड इनका बैक हो जाएगा, नॉर्मल सा बात है। तो अगर ये ये कम मतलब जो मेन चीज है, ठीक है।
ये वाला, ये डायरेक्शन का जो मेन पैटर्न है यही चेंज हो जा रहा है अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन. ये साउथ नॉर्मली नीचे होता है, नॉर्थ ऊपर होता है, तो ईस्ट इधर होता है, वेस्ट इधर होता है। तो यहाँ पर अगर ये पैटर्न ही हम लोग का चेंज हो जा रहा है तो फिर ईस्ट वेस्ट भी चेंज होगा। इसी वजह से देखो ये जो लेफ्ट हैंड साइड है वो ईस्ट में आएगा, ठीक है। तो लेफ्ट हैंड जो है वो ईस्ट में आ रहा है, इसीलिए आंसर हो रहा है। अदरवाइज नॉर्मली अगर देखोगे तो ये ईस्ट है, ये वेस्ट है, लेकिन पहले क्वेश्चन में ये बता दिया है ना कि इनका जो फेस है वो नॉर्थ में है तो बैक साउथ में है, तो ये नॉर्थ है क्योंकि फेस मैंने इधर बना रखा है, ये नॉर्थ है, पीछे बैक मतलब साउथ है, तो फिर इसका मतलब ये नॉर्थ है, ये साउथ है, तो ईस्ट वेस्ट भी अपना पोजीशन चेंज करेगा, तो ये हो जाएगा आंसर ईस्ट। तो ये ए होगा कि नहीं मैंने तो देखा नहीं, ईस्ट कहाँ पर लिखा हुआ है, सी, अच्छा ऑप्शन सी है, चलो ऑप्शन सी है ईस्ट। तो 24 का आंसर देखते हैं, 24 का आंसर है सी, ठीक है, 24 का आंसर हो गया सी। क्वेश्चन नंबर 25 देखो क्या बोल रहा है। A car traveling from south covers a distance of 8 kilometer, then turns right and runs another 9 kilometer and, uh, again turns to the right and was stopped. Which direction does he face now? ठीक है, अच्छा तो देखते हैं एक बार फिर से पढ़ लेते हैं। देखो क्या बोल रहा है, ट्रैवलिंग फ्रॉम साउथ, साउथ से ट्रैवल कर रहा है, कोई एक कार है जो साउथ से ट्रैवल कर रहा है। साउथ नॉर्मली क्या होता है, नीचे की तरफ होता है, तो साउथ से कोई एक कार जो है वो ट्रैवल कर रहा है, ठीक है, हुआ नहीं जो भी हो, ठीक है। ये कार जो है ये travelling from south covers a distance of 8 kilometre, 8 kilometre, 8 kilometre जा रहा है, ठीक है, 8 किलोमीटर जा रहा है और 8 किलोमीटर जाने के बाद देन टर्न्स राइट, फिर राइट में जाना है, तो कार यहाँ पर है अभी, ठीक है। अब राइट में जाना है तो किधर जाना पड़ेगा, इधर, ठीक है, ये राइट साइड हो जाएगा। तो राइट में कितना जाना है एंड देन टर्न्स राइट, कितना नहीं पता, टर्न्स राइट कर दिया एंड रन्स अनदर 9 किलोमीटर, अच्छा बोला हुआ है 9 किलोमीटर, तो इससे ज्यादा होगा, ये वाला जो हम लोगों ने डिस्टेंस लिया है इससे ज्यादा होगा बिकॉज ये 8 किलोमीटर है, ये 9 किलोमीटर है, ठीक है। And again turns to the right and was stopped, और फिर से राइट में टर्न होके स्टॉप हो गया, तो अब इसमें राइट इधर हो जाएगा, again turn right and stop, which direction does it face now. अब बोलो कि इसका डायरेक्शन ये किसके, किस साइड फेस करके है, मतलब ये कार जो हम लोगों ने यहाँ पर कार जो है वो किस साइड फेस करके है, तो पहले तो ऐसे फेस था, साउथ के तरफ जा रहे थे, फिर यहाँ से इधर गए, मतलब ये कौन सा डायरेक्शन, ईस्ट, अब ये नीचे के तरफ आ रहे, तो इनका फेस मतलब कार जो आ रहा है, कार तो ऐसे चल के आ रहा है ना, कार ऐसे रन होके आ रहा है, तो कार का फेस किधर है, मतलब गाड़ी का फेस किधर है, बोलो गाड़ी का फेस किधर है।
साउथ में।
नॉर्थ तो ऊपर है, नॉर्थ तो साउथ, गाड़ी का फेस जो है वो साउथ साइड में हो जाएगा, ठीक है।
मैम साउथ।
तो ये हो जाएगा आंसर ए, साउथ। देखते हैं twenty five A. Question number twenty six, इसमें क्या बोला है देखो, a taxi, taxi driver commenced his journey from a point and drove ten kilometres towards north. North के साइड टेन किलोमीटर गए, ठीक है, नॉर्थ के साइड मतलब अप साइड, ठीक है, तो ये मैंने टेन किलोमीटर ले लिया, नॉर्थ के साइड टेन किलोमीटर। देन यहाँ पर and turn to his left, फिर लेफ्ट में टर्न हो गए, मतलब इधर होगा, ठीक है, देख लेते हैं कितना, अ, five kilometre, left and five kilometre. तो अच्छा लेफ्ट में मतलब इधर होगा, बोलो किधर होगा, लेफ्ट मतलब ट्वेंटी सिक्स के साइड में होगा कि इधर होगा? अगर कोई ऐसे जा रहे हैं कार के साथ तो लेफ्ट उनका किधर होगा, इधर होगा कि इधर होगा, ये होगा कि ये होगा, बोलो लेफ्ट किधर होगा? अगर कोई ऐसा जा रहा है तो फेस ऐसे है ना, फेस के हिसाब से राइट लेफ्ट करना पड़ेगा। तो गाड़ी में जो बैठे हैं ड्राइवर उनके हिसाब से ही सोचो ना, कोई ना कोई इंसान तो चला रहा है, तो उनके हिसाब से लेफ्ट राइट किधर होगा, इधर होगा, ट्वेंटी सिक्स जो है उधर हो जाएगा, ठीक है। तो left side five kilometre, left side five kilometre गए और after waiting to meet a friend here he turn to his right and continue to drive another ten kilometre. फिर किसी फ्रेंड से मिले, उसके बाद वो राइट टर्न लेके टेन किलोमीटर गए, फिर किसी फ्रेंड से मिले और, अ, र-, राइट साइड में टेन किलोमीटर जाएँगे, तो यहाँ से राइट जाना है, तो यहाँ से राइट मतलब अप साइड होगा, ठीक है, लेफ्ट मतलब नीचे हो जाएगा, तो यहाँ पर जा रहे हैं, ठीक है, कितना टेन किलोमीटर, मतलब ये पूरा इतना ही टेन किलोमीटर। अच्छा, फिर उसके बाद he was covered a distance of twenty five kilometre so far but in which direction would he be now. अच्छा, इसके बाद इन्होंने ट्वेंटी फाइव किलोमीटर और भी गए, कहाँ गए वो नहीं पता, ठीक है। मतलब यहाँ पर क्या बोला है देखो क्वेश्चन में, taxi driver commenced his journey from a point and drove ten kilometre, वो तो हम लोगों ने देखा towards north and turn to his left, वो भी हम लोगों ने ड्रॉ किया, एंड फिर फाइव किलोमीटर आगे गए। After waiting to meet his friend he turn to his right and continue to drive ten kilometre, फिर टेन किलोमीटर गए, चले गए। He has covered a distance of twenty five kilometre so far, और आगे जाके और भी ट्वेंटी फाइव किलोमीटर उन्होंने, अ, जो है, अ, डिस्टेंस कवर किया, but in which direction would he be now, अभी उनका डायरेक्शन किधर है, तो हमें तो बोला नहीं है कि अभी वो कौन से डायरेक्शन में ट्वेंटी फाइव किलोमीटर गए, तो हम लोग मान के चलते हैं कि इसी तरह से ट्वेंटी फाइव किलोमीटर आगे गए, ठीक है। तो अभी उनका डायरेक्शन किधर है, वो किधर, अ, ट्रेवल कर रहे हैं, ये पूछा है।
25 किलोमीटर कुछ बोला नहीं है किधर टर्न लिया, तो हम लोग मानेंगे कि ऐसे ही चलते जा रहे हैं। तो अभी उनका डायरेक्शन किधर है ये पूछ रहा है हम लोगों को। In which direction would he be now, बोलो कौन से डायरेक्शन में है वो?
मैम
हाँ बोलो।
मैम 25 किलोमीटर तो टोटल डिस्टेंस ट्रैवल किए ना वो।
ओ अच्छा अच्छा, हाँ हाँ, ही हैज कवर्ड इट, हाँ 25 किलोमीटर टोटल, हाँ 10 प्लस 5 प्लस 10, अच्छा हाँ ये बता रहा है, सही है, ठीक है, मैंने थोड़ा सा गलत पढ़ा। तो ये टोटल 25 किलोमीटर का है, ठीक है। तो हमें पूछ रहा है कि इनका डायरेक्शन किधर है अभी, मतलब इनका ये किधर जा रहे हैं, मतलब ये जो आगे है इनका फेस किधर है ये पूछ रहा है। But in which direction would he be now, अभी वो कौन से डायरेक्शन में है, इसके बाद ये कौन से डायरेक्शन में है?
नॉर्थ की तरफ।
हाँ नॉर्थ, ठीक है, ये नॉर्थ डायरेक्शन में है। अब नॉर्थ मतलब ऑप्शन बी, देखते हैं 26 का ऑप्शन बी है कि नहीं। 26 का ऑप्शन बी है। 27 देखो क्या बोल रहा है, A walks 3 kilometre northward, north के साइड में 3 kilometre and then he turns left and goes 2 kilometre. अच्छा पहले नॉर्थ में 3 किलोमीटर गए, अच्छा तो नॉर्थ मतलब ऐसे ऊपर के साइड, ठीक है। तो यहाँ पर A walks 3 kilometre northward, अच्छा देन टर्न्स लेफ्ट, लेफ्ट मतलब इधर हो जाएगा, then turns left and goes 2 kilometre and goes 2 kilometre. He again turns left and goes 3 kilometre, again turns left, left मतलब आ, ये हो जाएगा नीचे 3 किलोमीटर, मतलब जस्ट इक्वल डिस्टेंस 3 किलोमीटर। अच्छा उसके बाद ही again turns left and goes 3 kilometre, he turns right and walk straight. Right side मुड़ गए और स्ट्रेट चल रहा है। राइट साइड मतलब अगर कोई ऐसे खड़ा है तो उसका राइट साइड क्या हो जाएगा, मतलब इधर बैक है तो राइट साइड क्या हो जाएगा, मतलब फेस टू फेस है हमारे साथ, तो हम हम लोग का जो राइट है वो उनका लेफ्ट हो जाएगा, तो ये ये साइड इनका राइट हो जाएगा, ये लेफ्ट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये इधर इधर टर्न लेंगे, टर्न लेके कितना जाना है, एंड वॉक स्ट्रेट। अच्छा टर्न लेके वॉक स्ट्रेट बोल रहे, कोई किलोमीटर हमें नहीं बताया गया है। In which direction is he walking now, अभी ये चल के जो इधर जा रहे हैं कौन से डायरेक्शन में जा रहे हैं, ये कौन सा डायरेक्शन है ये पूछा गया है हमें, ये कौन सा डायरेक्शन है, बोलो कौन सा डायरेक्शन है?
वेस्ट।
वेस्ट। तो 27 का बी हो गया, देखते हैं 27 का बी। अच्छा ट्वेंटी एट देखो इसमें क्या बोल रहा है, A walks southwards, then turns right, then left and then right. In which direction is he from starting point? तो यहाँ पर कुछ डिस्टेंस नहीं बोला है। ए साउथवर्ड्स की तरफ जा रहे हैं तो साउथवर्ड्स मतलब डाउन है ना, नीचे की तरफ। देन टर्न्स राइट, फिर राइट, राइट जाना है, राइट मतलब किधर हो जाएगा, राइट मतलब हो गया हम लोग का, ये ऐसे आ रहे फेस टू फेस है, राइट मतलब इधर हो जाएगा, ठीक है, ये राइट साइड हो गया। देन लेफ्ट, फिर यहाँ से लेफ्ट, लेफ्ट मतलब डाउन साइड हो जाएगा, ठीक है, लेफ्ट मतलब डाउन साइड हो गया। डिस्टेंस तो कुछ बोला नहीं है तो हम एक लगभग नॉर्मल डिस्टेंस लेके कर रहे हैं। तो यहाँ पर हो गया then left, then turns right, then left and then right, फिर से राइट। अब ऐसे सिचुएशन में राइट यानी इधर। In which direction is he from starting point? Starting point से अगर देखें, स्टार्टिंग पॉइंट से अगर देखें तो वो कौन से डायरेक्शन में है, ऐसे बताना है। स्टार्टिंग पॉइंट से अगर देखें तो वो कौन से डायरेक्शन में है ये हमें बताना है। बोलो, ये ईस्ट हो गया, ये वेस्ट हो गया, ये ये नॉर्थ हो गया, ये साउथ हो गया। अगर स्टार्टिंग पॉइंट से देखें तो वो कौन से डायरेक्शन में है? ईस्ट, वेस्ट, नॉर्थ, साउथ। तो स्टार्टिंग पॉइंट से अगर हम लोग देखें तो कौन से डायरेक्शन में है?
South south west.
South west, ठीक है, साउथ वेस्ट। अच्छा देखते हैं साउथ वेस्ट हम लोग का ऑप्शन है कि नहीं। तो इसमें साउथ वेस्ट ऑप्शन नहीं दिया है, ठीक है। तो फिर हम लोग का आंसर क्या होना चाहिए? अगर हमें ऑप्शन में साउथ वेस्ट दिया ही नहीं है तो हम लोग का आंसर क्या होना चाहिए? इसके हिसाब से साउथ ईस्ट, वेस्ट, नॉर्थ, तो कौन सा आंसर होना चाहिए? साउथ वेस्ट तो हम लोगों के पास ऑप्शन में अवेलेबल है नहीं, वैसे साउथ वेस्ट हो रहा है तो अगर ऐसा हो रहा है तो हम लोग एग्जैक्टली कौन सा आंसर हम लोग का सबसे सही होगा? देखो ईस्ट नहीं हो सकता है, नॉर्थ भी नहीं हो सकता है, ठीक है, और एग्जैक्टली हम लोग का या तो साउथ भी नहीं हो सकता है, तो फिर आंसर क्या होगा बोलो ना? नॉर्थ तो नहीं होगा, ईस्ट भी नहीं होगा, तो आंसर क्या हो सकता है? सबसे सही क्या लग रहा है, कौन सा हो सकता है?
South.
साउथ, तो ये साउथ की तरफ होगा, है ना। सबसे ज्यादा सही जो लग रहा है वो साउथ की तरफ लग रहा है, क्योंकि देखो हम लोगों को तो डिस्टेंस पता नहीं है, अब वो कितना कितना डायरेक्शन, मान लो ये ऐसे करके ये कम हो सकता है, कुछ ज्यादा हो सकता है, तो उस हिसाब से डायरेक्शन क्या होगा वो तो हमें एग्जैक्टली पता नहीं चल रहा है। एक्चुअली ये वाला क्वेश्चन का आंसर ना साउथ वेस्ट ही सबसे बेस्ट होगा, ठीक है, साउथ वेस्ट ही होना चाहिए, बट इंस्टीट्यूट ने ऐसा कोई ऑप्शन रखा नहीं है, ठीक है। तो कुछ क्वेश्चंस ऐसा होता है, ये स्टार करके रख सकते हो, इंस्टीट्यूट का कुछ क्वेश्चन ऐसा होता है जिसमें मतलब ये थोड़ा सा इन्होंने चेंज किया है इस बार, पहले इसमें ना ऑप्शन था साउथ वेस्ट का, ठीक है, पहले जब ये वाला मतलब इनका चेंज होते रहता है तो इसमें साउथ वेस्ट का ऑप्शन था, ये हटा दिया इन्होंने। तो वहाँ एक स्टूडेंट को कंफ्यूजन हो जाता था कि आंसर साउथ वेस्ट करे कि साउथ करे, ठीक है। तो उन्होंने आंसर जो है चूज किया था साउथ, तो इसलिए हम इसको स्टार दिला देते थे और बोलते थे कि इसमें ये साउथ आंसर ही करना है क्योंकि इंस्टीट्यूट ने बोला है तो उस हिसाब से चलना पड़ेगा, अदरवाइज वो मार्क्स नहीं देते, ठीक है। तो इसीलिए हम लोग यहाँ पर, खैर एक चीज तो अच्छा हुआ इन्होंने साउथ वेस्ट वाला ऑप्शन तो हटा दिया, चलो ये ठीक है। तो हम लोग का आंसर क्या हो जाएगा, साउथ दे देंगे, ठीक है। लेकिन पहले ये बहुत कंफ्यूजन होता था क्योंकि इसमें साउथ वेस्ट वाला ऑप्शन भी था। देखते हैं अभी क्या इन्होंने आंसर दे रखा है, ट्वेंटी एट का ए, ठीक है, ट्वेंटी एट का ए होगा। ट्वेंटी नाइन देखो क्या बोल रहा है, ट्वेंटी नाइन में बोल रहा है a man starts from a point and walk fifteen metres towards east. तो ईस्ट के साइड फिफ्टीन मीटर्स गए, मतलब ये ऐसे। Then turns left and walk ten metre, turns left, अब ऐसे हैं तो लेफ्ट साइड किधर हो जाएगा, इधर, ठीक है, और ten metre, turns left and walk ten metre, turns right and again walk, और राइट में मुड़ गए और फिर से चलने लगे, राइट मतलब इधर हो गया, राइट में मुड़ गए और फिर से चलने लगे। अब ये डिस्टेंस हमें कुछ बताया है नहीं। Towards which direction is he now walking, अभी वो कौन से डायरेक्शन में चल रही है, ये कौन सा डायरेक्शन है, तो ऑप्शन देख लो क्या क्या है, नॉर्मल ऑप्शन है, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ वाला है, तो बोलो ये कौन सा डायरेक्शन है, बोलो बोलो ये कौन सा डायरेक्शन है, इधर कौन सा डायरेक्शन होगा, स्टार्ट ईस्ट, ईस्ट डायरेक्शन में हो जाएगा।
East.
तो यहाँ पर ऑप्शन बी, चलो चेक करते हैं ट्वेंटी नाइन का ऑप्शन बी है कि नहीं। हाँ ट्वेंटी नाइन का ऑप्शन बी है। थर्टी, देखो यहाँ पर दो बार थर्टी आ गया, ठीक है। A boy starts walking towards west, west के तरफ गए, after a while walking he turns right. अच्छा पहले वेस्ट के तरफ गए, फिर आ, कुछ देर चलने के बाद, तो यहाँ पर लिखते हैं वेस्ट मतलब इधर, मान लो वेस्ट में इतना चले, यहाँ से स्टार्ट किया वेस्ट साइड इतना चले, उसके बाद after a while walking he turns right, right में टर्न ले लिया। तो अब अगर कोई ऐसा खड़ा है, राइट मतलब ऊपर अपवर्ड, ठीक है, राइट में टर्न लेना है, and after walking for twenty minutes, अब ऐसे यहाँ पर जो ये चले इसका जो मतलब टाइम ड्यूरेशन है वो बताया जा रहा है ट्वेंटी मिनट्स, ठीक है, ट्वेंटी मिनट्स ये चले। Towards which direction is he walking now, अभी वो कौन से डायरेक्शन में चल रहे हैं, सिंपल क्वेश्चन, अभी वो कौन से डायरेक्शन में चल रहे हैं, बोलो कौन सा। देखो answer east west north south वाला है, तो बोलो कौन से डायरेक्शन में चल रहे हैं।
बोलो बोलो, कौन से डायरेक्शन में?
नॉर्थ।
नॉर्थ। तो नॉर्थ मतलब ऑप्शन बी। चलो देखते हैं थर्टी का बी है कि नहीं। हाँ थर्टी का बी। अच्छा थर्टी वन। अच्छा थर्टी वन में क्या बोला है देखो, I stand with my right hand extended sideways towards south. ठीक है, तो जैसे हम खड़े हैं, मेरा आ, जो साउथ साइड में मेरा राइट हैंड है, ठीक है, हम ऐसे खड़े हैं, I stand with my right hand extended मतलब फैला रखा है मैंने towards south, right hand south के साइड है, towards which direction will his back be. अच्छा मतलब इस ऐसे अगर कोई खड़ा है कि उसका जो राइट हैंड है वो साउथ साइड है तो उसका बैक कौन से साइड होगा? तो थोड़ा सा ड्रॉ करके दिखाएँ। ये मान लो ईस्ट है, ये वेस्ट है, ये नॉर्थ है, ये साउथ है। अब किसी ने अपना राइट हैंड अगर साउथ के साइड रखा है तो वो ऐसे खड़े होंगे, है ना, ऐसे खड़े होंगे तभी तो हैंड नॉर्थ साउथ में होगा। तो ये साउथ साइड जो हैंड है ये राइट हैंड है, इसको हम दूसरे कलर से करते हैं। ये साउथ साइड का जो हैंड है ये राइट हैंड है, तो इसका मतलब ये लेफ्ट हैंड हो गया। अब ये तो क्लियर हो गया। ये मैंने इसीलिए ऐसे ड्रॉ किया क्योंकि क्वेश्चन हमें बोल रहा है कि कोई आ, मतलब पहले तो यहाँ पर बोला है आई, फिर यहाँ पर बोला है towards which direction will his back. ठीक है, कोई बात नहीं, चलो हम लोग हो या, हो या कोई और हो, तो यहाँ पर जो खड़े हैं उनका right right hand south side में फैला हुआ है। ठीक है, towards which direction will his back be, तो इनका बैक कौन से साइड में है, इनका बैक कौन से साइड में है ये हमें पूछा जा रहा है। तो बोल सकते हो इनका बैक कौन से साइड में, तो फेस जिधर है उल्टा में बैक होगा। तो बोलो अगर हाथ जो है वो साउथ नॉर्थ में है तो फेस किधर है, हाथ अगर ऐसा है तो फेस किधर है, फेस तो दिख ही रहा है, मेरे ड्रॉ से दिख रहा है, ये मैंने दो आंख बना दिया, देखो फेस किधर है तो बैक साइड किधर है बोलो।
वेस्ट में बैक है।
हाँ वेस्ट में बैक हो जाएगा, है ना। ये अगर साउथ और हम लोग साउथ और नॉर्थ में होते हैं तो फिर ईस्ट वेस्ट, ये तो मतलब डायरेक्शन जब हम लोग को सिखाया जाता है स्टार्टिंग में वन टू में जब डायरेक्शन सिखाया जाता है तो ऐसे ही बोला जाता है कि ईस्ट के तरफ अगर फेस करके हम लोग खड़े होते हैं तो हम लोग का जो फेस जिधर, मतलब एक्चुअली ईस्ट के तरफ नहीं बोला जाता है कि अगर हम लोग सन की तरफ फेस करके खड़े होते हैं तो that is east, back side west होता है, राइट साइड साउथ होता है और लेफ्ट साइड नॉर्थ होता है। इस तरह से याद करवाया जाता है। मतलब हम हमने तो स्कूल में इसी तरह से ही किया था। ठीक है, तो ये हो गया वेस्ट साइड। चलो वेस्ट साइड यानी कि ऑप्शन बी देखते हैं थर्टी वन का ऑप्शन बी है कि नहीं। हाँ थर्टी वन का ऑप्शन बी। अच्छा थर्टी टू।
If a person moves four kilometre towards west, west में फोर किलोमीटर मूव कर रहे हैं, वेस्ट इधर कर दिया मैंने डायरेक्शन, ठीक है, वेस्ट में फोर किलोमीटर मूव कर रहे हैं। अच्छा, यहाँ पर लिख देते हैं फोर किलोमीटर। अच्छा, अब क्या बोल रहा है, then turns right and moves three kilometre. अब ऐसे में राइट मूव करना है, राइट मतलब अगर ऐसे हैं तो इनका ये ऐसे खड़े हैं तो राइट मतलब अपवर्ड हो जाएगा, ठीक है। राइट मतलब क्योंकि ऐसा है कोई इंसान तो ये, ये इनका क्या आ रहा है, बैक साइड इधर फेस है तो ये राइट साइड में यानी अपवर्ड में मूव कर रहे हैं, कितना किलोमीटर, थ्री किलोमीटर, और फिर राइट में मुड़ रहे हैं थ्री किलोमीटर और फिर राइट, तो ये ऐसे हैं तो राइट साइड मतलब इधर हो जाएगा, राइट साइड इधर हो जाएगा, एंड मूव्स सिक्स किलोमीटर, तो ये फोर से ज्यादा होना चाहिए, ठीक है, ये हो गया सिक्स किलोमीटर। क्वेश्चन क्या पूछा है, which is the direction in, which is the direction in which he is now moving. अभी ये कौन से डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं, ये जो छह किलोमीटर चलते हुए जा रहे हैं कौन से डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं, अभी तो ये ऐसे हैं, ऐसे चल रहे हैं ऐसे, तो कौन से डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं, अगर इस तरह से आगे चलते जाए तो कौन से डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं, बोलो।
ईस्ट में।
ईस्ट में, करेक्ट, ईस्ट में होगा। देखते हैं ईस्ट ऑप्शन ए में है, थर्टी टू का ए, थर्टी थ्री बोल रहा है कि if Mohan sees the rising sun behind the temple, ठीक है, मोहन बोल के कोई है जो कि सनराइज जब हो रहा है वो टेंपल के बिहाइंड दिख रहा है, मतलब ये मान लो टेंपल है, यहाँ पर ईस्ट मतलब ये सन मैंने ईस्ट के साइड बना दिया, ठीक है, यहाँ पर मान लो एक टेंपल है, ठीक है, यहाँ पर मान लो एक टेंपल है, ठीक है, ये टेंपल हो गया। If Mohan sees the rising sun behind the temple, behind the temple ही मैंने ड्रॉ करने का कोशिश किया है, the temple and the setting sun, मतलब जब सनसेट हो रहा है बिहाइंड द रेलवे स्टेशन, तो सनसेट जब हो रहा है तो वेस्ट में होगा, तो रेल स्टेशन कहाँ पर है, रेल स्टेशन वेस्ट में, मान लो ये रेल स्टेशन, ठीक है, यहाँ रेल का ट्रैक बना दिया मैंने, चलो ये रेल का ट्रैक बन गया, ठीक है, ये रेल का ट्रैक बन गया, यहाँ पर सनसेट हो रहा है, ठीक है, फ्रॉम हिज हाउस, ये मोहन अपने हाउस से ये चीज ऑब्जर्व कर पा रहे हैं। What, what is the direction of the temple from the railway station. अगर रेलवे स्टेशन से देखो तो ए, एक बार म्यूट कर लो, आई थिंक अनम्यूट हो गया है। तो ये देखो यहाँ पर क्या बोल रहे हैं, what is the direction of the temple from the railway station. Railway station से टेंपल का डायरेक्शन किधर है, रेलवे स्टेशन से टेंपल का डायरेक्शन किधर है, ये पूछा जा रहा है। बोलो फिर, रेलवे स्टेशन से देखे तो टेंपल का डायरेक्शन किधर है?
फिर से बोले एक बार क्वेश्चन देखो। मोहन अपने घर से देख रहे हैं कि सन जो राइज होता है वो टेंपल के बिहाइंड होता है। सन जब सेट मतलब सनसेट जब होता है वो रेलवे स्टेशन के वहां पर हो रहा है, मतलब रेलवे स्टेशन जिधर है उधर हो रहा है। उस उनके घर से जब देख रहे हैं तो उनको ये चीज समझ में आ रहा है। तो what is the direction of temple from the railway station? Railway station से अगर कोई देखे तो टेम्पल कौन से डायरेक्शन में है? बोलो, रेलवे स्टेशन से अगर कोई देखे तो टेम्पल कौन से डायरेक्शन में है? तो रेलवे स्टेशन तो वेस्ट में है, तभी सनसेट वेस्ट में जब हो रहा है तो वो रेलवे स्टेशन के बिहाइंड हो रहा है यहाँ पर ये। तो फिर अगर यहाँ से देखें तो बोलो ये वेस्ट डायरेक्शन में है, रेलवे स्टेशन वेस्ट डायरेक्शन में, तो फिर ये यहाँ से अगर हम लोग वॉच करें तो फिर टेम्पल कौन से डायरेक्शन में है? बोलो।
ईस्ट।
ईस्ट, करेक्ट। टेम्पल जो है वो ईस्ट डायरेक्शन में हो रहा है, तो सी, ऑप्शन सी। चलो देखते हैं थर्टी थ्री का सी, ठीक। थर्टी फोर, थर्टी फोर देखो इसमें क्या बोला है, Laxman went 15 kilometre to north then he turned west. पहले नॉर्थ में 15 किलोमीटर जाना है, फिर टर्न नॉर्थ में, नॉर्थ मतलब ये ऐसे 15 किलोमीटर नॉर्थ में गए, फिर टर्न वेस्ट, वेस्ट मतलब इधर, एंड कवर्ड 10 किलोमीटर, तो 10 किलोमीटर मतलब ये हो गया, ठीक है, एंड कवर्ड 10 किलोमीटर, मैंने थोड़ा सा कम किया, वो 15 किलोमीटर था। Then he turn south, south मतलब नीचे, साउथ मतलब नीचे, एंड कवर 5 किलोमीटर, तो ये मैंने 5 किलोमीटर, इससे भी कम किया, इसका हाफ होना चाहिए, 5 किलोमीटर, साउथ में 5 kilometre. Finally turning to east he covered 10 kilometre, फिर ईस्ट में, ईस्ट मतलब इधर जाना है और 10 किलोमीटर मतलब ये पूरा डिस्टेंस 10 किलोमीटर कवर करना है। Finally turning to east cover 10 kilometre, in which direction is he from his house, ठीक है, तो वो उनके घर से कौन से डायरेक्शन में है ये पूछा जा रहा है। तो आ, अभी तो ये ऐसे डायरेक्शन में है, लेकिन हमें पूछा क्या गया है, देखो ये in which direction is he from his house, तो एक्चुअली ये जहां से अपना जर्नी स्टार्ट किए थे यहाँ पर ही उनका घर होगा, ठीक है, घर कहाँ पर है वो तो बोला नहीं है, लेकिन Laxman went 15 kilometre to north. अब नॉर्थ में जो 15 किलोमीटर चले वो कहाँ से चले, वो अपने हाउस से जो है अपना जर्नी स्टार्ट किए, 15 किलोमीटर गए, फिर टर्न लिया, फिर टर्न लिया, इस तरह से। अभी हमें पूछा जा रहा है कि यहाँ पर In which direction is he from his house, मतलब अपने घर से देखो तो उनका डायरेक्शन किधर है, अपने घर से अगर वो देखते हैं तो वो कौन से डायरेक्शन में है। ऐसे देखो तो वो इस डायरेक्शन में, लेकिन अपने घर से देखो तो वो कौन से डायरेक्शन में, ये पूछा जा रहा है, क्योंकि उनका लास्ट जर्नी यहाँ पर खत्म हुआ, वो ऐसे गए फिर ऐसे ऐसे ऐसे, लेकिन ऐसे देखे तो ये ईस्ट साइड है, ठीक है, लेकिन हमें ये नहीं पूछा कि उनका फेस किधर है, फेस किधर है तो ईस्ट, बैक किधर है तो वेस्ट, लेकिन हम लोग को पूछ रहा है कि फ्रॉम हाउस, हाउस मतलब जहाँ से उन्होंने जर्नी स्टार्ट किया था वहाँ से अगर देखे तो उनका अभी जो मतलब डायरेक्शन है वो किधर है, यहाँ से देखे तो डायरेक्शन किधर है, बोलो।
नॉर्थ में।
नॉर्थ में, नॉर्थ यानी ऑप्शन सी। चेक करते हैं, थर्टी फोर का option C. Thirty five, thirty five में क्या बोला है देखो, a man start from a point walk four miles north, कोई एक पॉइंट से स्टार्ट करके फोर माइल्स नॉर्थ चले गए। After that turns to right and walk two miles, turns to right, अब राइट जाना है मतलब इधर, ठीक है, और two miles, two miles and walk two miles, again turns to his right and walk two miles, फिर से राइट जाना है, राइट मतलब हो जाएगा अगर कोई ऐसे है तो नीचे, ठीक है, यहाँ पर टू माइल्स, फिर से two miles, again turn to his right and walk two miles, फिर से राइट में टू माइल्स, तो यहाँ पर ऐसे है तो फेस टू फेस है तो राइट मतलब किधर हो जाएगा, इधर हो जाएगा टू माइल्स। ये uh, मतलब डिस्टेंस सेम सेम होना चाहिए था, ठीक है, ये थोड़ा सा कम हो गया, एक सेकेंड इसको ठीक कर देते हैं। ये टू माइल्स का मतलब ये फोर माइल्स को हम इधर लिख देते हैं तो क्लियर हो जाएगा, ये इतना टू माइल्स, फिर ये टू माइल्स, मतलब स्क्वायर फॉर्मेट में पूरा कवर हो जाता है, टू माइल्स। अच्छा, in which direction would he be now from in from starting point, starting point से अगर देखें तो अभी वो कौन से डायरेक्शन में, स्टार्टिंग पॉइंट की तरफ से बताओ, ये स्टार्टिंग पॉइंट था, यहाँ से अगर देखें तो वो अभी कौन से डायरेक्शन में है, ठीक है। आ, ऐसे देखेंगे तो अभी उनका डायरेक्शन किधर है, वेस्ट, अभी उनका डायरेक्शन वेस्ट है, लेकिन हम लोगों को स्टार्टिंग पॉइंट से बताना है, स्टार्टिंग पॉइंट की तरफ से अगर हम लोग देखें तो उनका डायरेक्शन किधर है, लगभग इस क्वेश्चन की तरह ही है, तो आंसर भी सेम ही होगा। बोलो आंसर क्या होगा, इसका भी आंसर क्या हो जाएगा, नॉर्थ। देखो सेम क्वेश्चन है, ठीक है, बस इनका जो इनका टर्निंग जो था वो इधर हो रहा था, इनका टर्निंग जो है इधर है, बाकी क्वेश्चन सेम पूछा है, स्टार्टिंग पॉइंट से देखो तो इनका जो है डायरेक्शन अभी किधर है, तो थर्टी फाइव का ए हो गया, थर्टी फाइव का ए।
थर्टी सिक्स देखो क्या बोला है थर्टी सिक्स में। I started walking down a road in the morning facing the sun. तो फेसिंग द सन मतलब हम लोग ईस्ट के तरफ जा रहे हैं। अगर कोई सन को फेस करते हुए मॉर्निंग बोला है, मॉर्निंग बोला है मतलब ईस्ट के तरफ जा रहा है, तभी फेसिंग सन हो सकता है, ठीक है। After walking for some times I turn to my left. तो पहले ईस्ट के तरफ चले जाते हैं, फिर uh, कुछ देर जाने के बाद लेफ्ट में टर्न करना है। लेफ्ट मतलब हो जाएगा हम लोगों का ऊपर, ठीक है। लेफ्ट के तरफ टर्न करना है, turn to my left, then I turn to my right. अब फिर राइट की तरफ जाना है, ठीक है। ऐसे है, और राइट के तरफ जाना है मतलब ये जाना है, ठीक है। राइट की तरफ चले गए। In which direction was I going then? अभी हम कौन से डायरेक्शन में जा रहे हैं बोलो, ये कौन सा डायरेक्शन है? पहले हम लोग फेसिंग द सन गए मतलब ईस्ट के तरफ गए, फिर ऐसे, फिर ऐसे। तो अभी ये वाला डायरेक्शन किधर है बोलो, बोलो बोलो, कौन सा डायरेक्शन है ये वाला?
East.
East, correct, east. Thirty six का ईस्ट हो गया मतलब ऑप्शन ए। हाँ, थर्टी सेवन देखो क्या बोल रहा है। Lakshman walk two kilometre north from her house and took a turn to left. ये शायद ऐसा क्वेश्चन हम लोगों ने किया अभी भी, ठीक है, कोई बात नहीं, कर लेते हैं अभी। अच्छा, यहाँ पर लक्ष्मी दिया हुआ है, Lakshmi walk two kilometre north, two kilometre north from his house, मतलब ये उनका घर है यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर मैंने घर बना दिया and took a turn to left. अब लेफ्ट साइड में चले गए मतलब इधर, took a turn to left and continue to walk another one kilometre. अच्छा, अभी ये वन किलोमीटर गए, one kilometre and finally she turn left and reach the school. और लेफ्ट में जाके स्कूल पहुँच जाते हैं। लेफ्ट में जाके थोड़ा दूर चलने के बाद वो स्कूल पहुँच गई है। तो लेफ्ट मतलब किधर हो जाएगा? लेफ्ट मतलब नीचे की तरफ, ठीक है। तो यहाँ पर सपोज हो गया स्कूल है। अब डिस्टेंस तो बताया नहीं है कि कितना डिस्टेंस कवर हुआ। Which direction is he facing now? अभी उनका फेस कौन से डायरेक्शन में है? फेस कौन से डायरेक्शन में है बोलो, फेस कौन से डायरेक्शन में है?
साउथ की तरफ।
साउथ की तरफ। फेस जो है साउथ की तरफ। तो थर्टी सेवन का सी हो जाएगा। देखते हैं थर्टी सेवन का सी। हाँ, थर्टी सेवन का सी।
Thirty eight, you are going straight first eastward, हम लोग पहले स्ट्रेट जा रहे हैं ईस्ट के side, then turn to right, फिर राइट में टर्न लेना है, ठीक है, राइट मतलब, अ, ये नीचे की तरफ हो जाएगा, ठीक है, डाउनवर्ड हो गया, एंड then फिर राइट अगेन, फिर ऐसे जाने के बाद फिर राइट अगेन, मतलब इधर हो जाएगा क्योंकि ऐसे है तो फेस टू फेस है, तो राइट अगेन हो गया। अच्छा, then right again, then left, then left. अब इस कंडीशन में लेफ्ट, लेफ्ट मतलब, अ, डाउनवर्ड है ना, लेफ्ट मतलब downward. Uh, in which direction would you be going now, अभी कौन से डायरेक्शन में हम लोग जा रहे हैं, तो बोलो कौन से डायरेक्शन में, कोई किलोमीटर वगैरह नहीं है, सिर्फ एक डिस्टेंस बताया है, तो बोलो कौन से डायरेक्शन में अभी हम लोग जा रहे हैं, बोलो। हम लोग तो नीचे की तरफ जा रहे हैं, नीचे कौन सा डायरेक्शन होता है बोलो,
South.
South. तो देखते हैं साउथ यानी कि ऑप्शन सी, चलो चेक करते हैं, साउथ यानी कि ऑप्शन सी हो। अच्छा, thirty eight complete. Thirty nine, if Ahmed travels towards north from his school, तो स्कूल से नॉर्थ साइड में जा रहे हैं, ठीक है, स्कूल से नॉर्थ के साइड में जा रहे हैं, देन टू लेफ्ट, फिर लेफ्ट जा रहे हैं, then to south, covering equal distance in each direction to reach Sohan's house, in which direction is Ahmed house now. तो देखो कैसे होगा, यहाँ पर बोल रहा है Ahmed travels towards north from his house, तो अहमद जो है, सपोज ये है अहमद का घर, ये मैंने ए लिख दिया, यहाँ से ये नॉर्थ के साइड ट्रेवल कर रहे हैं, वही बोला है, ठीक है, from his house then to left. अब ये लेफ्ट में टर्न हो जाएँगे, लेफ्ट मतलब ये इधर हो जाएगा, तो ये मैंने लेफ्ट में टर्न, कितना किलोमीटर बोला नहीं है, ठीक है, तो then left, then to south, covering equal distance in each direction to reach Sohan's house. अच्छा, तो अब यहाँ पर, अ, ये देखो, ये पहले तो बोला कि लेफ्ट सेम डायरेक्शन मूव करेंगे हर जगह पे, तो ठीक है, लगभग सेम हमारा जो है डिस्टेंस होना चाहिए। देन टू लेफ्ट, लेफ्ट कर दिया, देन टू साउथ, फिर साउथ मतलब नीचे के तरफ जाएँगे, covering same distance in each direction, तो मतलब ये जितना है ये उतना है, ये भी इतना ही होगा, एग्जैक्ट इतना ही होना चाहिए, ठीक है, थोड़ा सा और बढ़ा देते हैं, एग्जैक्ट इतना ही होना चाहिए। टू रीच सोहन्स हाउस, मतलब ये सोहन का घर है, इतना आने पे वो सोहन के घर पे पहुँच गए। अहमद ऐसे ट्रेवल किया और सोहन के घर पे पहुँच गए। In which direction is Ahmed house now, अभी अहमद का हाउस कौन से डायरेक्शन में है, मतलब यहाँ से अगर देखो तो अहमद का हाउस कौन से डायरेक्शन में, ये पूछा जा रहा है। यहाँ से देखो, वैसे अहमद का हाउस तो यहाँ पर था, हमें क्या पूछ रहा है कि in which direction is Ahmed house now, तो घर तो चेंज नहीं हो सकता है कि डायरेक्शन चेंज हो गया, मतलब यहाँ से पूछ रहा है कि सोहन के घर से अगर देखे तो अहमद का हाउस कौन से डायरेक्शन में है, तो बोलो सोहन के घर से देखने से अहमद का हाउस कौन से डायरेक्शन, ये तो नॉर्थ था, नॉर्थ की तरफ कहते हैं, नॉर्थ फिर इस तरह East side.
East side.
तो ईस्ट ऑप्शन में है, तो ये हो गया ऑप्शन ए। चलो देख लेते हैं एक बार, थर्टी नाइन का ऑप्शन ए, ठीक है। फोर्टी, फोर्टी में क्या बोला है देखो, Raja comes towards north, north के साइड गए, टर्न राइट, अच्छा नॉर्थ में गए फिर टर्न राइट, कुछ डिस्टेंस नहीं बोला है, टर्न राइट मतलब इधर, ठीक है, टर्न राइट हो गया, क्योंकि देखो जब हम लोग ऐसे ड्रॉ कर रहे हैं तो बैक हम लोग के साइड है, मतलब जैसे हम बैठे हैं उसी तरह से हो जाएगा, ठीक है, तो ये ऐसे हो जाता है। जब ऐसे हम लोग ड्रॉ करते हैं तो फेस टू फेस होता है, तो जस्ट ऑपोजिट हो जाएगा। अच्छा अब क्या बोल रहा है, turn right then right again, ऐसे जाने के बाद फिर से राइट साइड, राइट साइड ये लेफ्ट हो गया, ये राइट, फिर से राइट साइड में टर्न ले लिया and then go to the left, फिर लेफ्ट में गए। अच्छा ऐसे जाने के बाद ये ऐसे है तो लेफ्ट मतलब इधर हो जाएगा, ठीक है, लेफ्ट मतलब इधर हो गया, डिस्टेंस कुछ बोला नहीं था। In which direction is Raja now, अभी वो कौन से डायरेक्शन में है ये पूछ रहा है। अगर हम लोग का ये ऐसे बन रहा है तो कौन से डायरेक्शन में है, ये कौन सा डायरेक्शन है,
ईस्ट डायरेक्शन है।
ईस्ट डायरेक्शन, ठीक है, ईस्ट डायरेक्शन। अब देखो ये अगर हम लोग इसको कम भी कर देते हैं, मान लो डिस्टेंस तो हमें नहीं पता, ऐसे भी करेंगे ना तो भी ईस्ट ही आएगा, जैसे भी इसको ड्रॉ करो ये इस डायरेक्शन ही बनेगा, ठीक है। या फिर इसको अगर हम लोग ज्यादा करते हैं तो भी ये ऐसे घूमेगा तो ये इस डायरेक्शन ही बनेगा, तो इस डायरेक्शन मतलब ऑप्शन बी। देखते हैं फोर्टी का ऑप्शन बी, ठीक है, फोर्टी का ऑप्शन बी होगा। फोर्टी वन, फोर्टी वन में क्या बोला है देखो, Rupa start from a point and walk fifteen metre towards west, west के साइड रूपा फिफ्टीन मीटर्स गई, ये वेस्ट है इसीलिए मैंने इधर दिखा दिया। Turn left and walk twelve metre, turn left, left मतलब नीचे की तरफ, ठीक है, turn left and walk twelve kilometre, twelve metre शायद, ट्वेल्व मीटर है, हम्म, twelve metre. Turns right and again walk, turns right, ऐसे सिचुएशन में राइट साइड जाना है मतलब इधर राइट में टर्न लेके वो चलने लगी। What is the direction she is now facing, अभी उनका फेस कौन से डायरेक्शन में है, अभी उनका फेस कौन से डायरेक्शन में है ये पूछा जा रहा है, बोलो अभी उनका फेस कौन से डायरेक्शन में है, ये कौन सा डायरेक्शन है, बोलो कौन सा डायरेक्शन है, ये वाला कौन सा डायरेक्शन है, ये सेम डायरेक्शन ही तो है ना, जिस डायरेक्शन में चल रही थी उसी डायरेक्शन में अभी फिर से मुड़ गई, तो बोलो कौन सा होगा, वेस्ट।
वेस्ट।
चलो फोर्टी वन वेस्ट यानी कि बी।
ठीक है, बी होगा। फोर्टी टू, फोर्टी टू में क्या बोला है देखो, a man start his journey facing sun early morning, मतलब ईस्ट के तरफ जर्नी स्टार्ट किया होगा उन्होंने, क्योंकि सन राइजेज ईस्ट बोला है मॉर्निंग में, ठीक है, यहाँ पर बोल दिया है कि मॉर्निंग में जा रहे हैं, तो मतलब फेसिंग सन यानी कि ईस्ट के तरफ। He turns, he then turns right and walk two kilometre. अच्छा, तो पहले वो इधर गए, फिर टर्न राइट, राइट मतलब किधर हो जाएगा, नीचे की तरफ, ठीक है, turn right, turn right and walk two kilometre. He then walk three kilometre after turning right again, फिर से राइट में घूम के, फिर से राइट मतलब इधर हो जाएगा, फिर से राइट में घूम के उन्होंने थ्री किलोमीटर ट्रेवल किया, three kilometre after turning right again. He then walk three kilometre after turning right again. मैंने सही किया, पहले ईस्ट uh, के तरफ जर्नी किया, then he turns right and walk two kilometre, then three kilometre. अच्छा, फिर which which is the direction he is facing now, अभी उनका फेस कौन से डायरेक्शन में है, तो बोला अभी उनका फेस कौन से डायरेक्शन में है। सेम ही क्वेश्चन हो रहा है, है ना, लगभग सेम है। बोलो कौन से डायरेक्शन में है, ये कौन सा डायरेक्शन होता है, बोलो ये कौन सा डायरेक्शन होता है, वेस्ट, ठीक है, ये वेस्ट हो गया यानी सी, ऑप्शन सी।
West.
चलो देखते हैं ऑप्शन सी होगा कि नहीं। हाँ, ऑप्शन सी। फोर्टी थ्री, अच्छा फोर्टी थ्री वाला देखो, ध्यान से देखो इसको, ठीक है, ये थोड़ा सा अलग है। Roy walks two kilometre to east, Roy जो है वो टू किलोमीटर ईस्ट के तरफ चले, ठीक है, तो यहाँ पर हम टू किलोमीटर दिखा देते हैं, टू किलोमीटर ईस्ट के तरफ गए। Then he turns north west. अब नॉर्थ वेस्ट हमें ड्रॉ करना है, ठीक है, नॉर्थ वेस्ट हमें समझना पड़ेगा। तो नॉर्थ वेस्ट के लिए हम लोग क्या करेंगे, ताकि हम लोग का सही सही नॉर्थ वेस्ट हो, इसलिए हम एक डायरेक्शन यहाँ पर बना लेते हैं। देखो ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, ठीक है, ऐसे करके मैंने बना लिया। अब एकदम एग्जैक्टली हम लोगों को क्या ढूंढना पड़ेगा, नॉर्थ वेस्ट। नॉर्थ वेस्ट में थ्री किलोमीटर, अच्छा तो नॉर्थ वेस्ट मतलब ये डायरेक्शन हो गया। एक बार फिर से पढ़ लेते हैं। Roy walk two kilometre to east, then he turns north west and walk three kilometre, then he turns north west. अब यहाँ से हमें नॉर्थ वेस्ट चेक करना पड़ेगा। तो ये अगर ईस्ट है, ये ईस्ट है, ये वेस्ट है, ये नॉर्थ है, ये नॉर्थ वेस्ट मतलब इधर हो जाएगा, इधर हो जाएगा, नॉर्थ वेस्ट मतलब तो इधर हो जाएगा फिर। अच्छा नॉर्थ वेस्ट कर लेते हैं थ्री किलोमीटर।
अगर ये ईस्ट है, ये वेस्ट हो जाएगा, ये नॉर्थ हो जाएगा, ये साउथ, तो ये नॉर्थ वेस्ट, ठीक है, three kilometre. Then he turn south and walk five kilometre, then he turn south, south मतलब नीचे के तरफ, देन ही टर्न साउथ, छोटा हो गया मेरा draw, then he turn south and walk five kilometre. रुको, ये वाला ड्रॉ ऐसे करेंगे तो नहीं समझ में आएगा क्योंकि जगह यूटिलाइज नहीं हो रहा है। टू किलोमीटर, ये ईस्ट हो गया, ये वेस्ट हो गया, ये नॉर्थ हो गया, ये साउथ हो गया, अब सही होगा। Then he turns north west, north west, ठीक है, अब यहाँ से वो नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन में गए three kilometre. Then he turn south and walk five kilometre, फिर साउथ मतलब नीचे की तरफ फाइव किलोमीटर। ये डिस्टेंस थोड़ा सा मेरा गलत हो जा रहा है, तीन ज्यादा हो गया, फाइव कम हो गया, इसको सही करना पड़ेगा, तीन ज्यादा नहीं कर सकते हम लोग, ये इसी को थोड़ा कम कर लेते हैं, थ्री और ये फाइव, देखते हैं कैसा हो रहा है। Then he turns and walk five kilometre, then again he turns west and walk two kilometre, फिर वेस्ट में गए और टू किलोमीटर चले, ये टू किलोमीटर। अच्छा, finally he turn north and walk six kilometre, turn north and walk six kilometre. अच्छा, in which direction is he from the starting point? अगर स्टार्टिंग पॉइंट से देखे यहाँ से तो वो कौन से डायरेक्शन में है, स्टार्टिंग पॉइंट से देखे तो वो कौन से डायरेक्शन में, ये पूछा जा रहा है। देखते हैं ऑप्शन क्या क्या है, south west, south east, north west, north east, मतलब एक कॉर्नर वाला ही आंसर होगा। तो देखो कौन सा आंसर होगा, पूछ रहा है कि अभी उनका डायरेक्शन किधर है, तो कौन सा डायरेक्शन में आ रहा है, कॉर्नर वाला आंसर देना है। तो ये ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, बोलो ये कौन सा डायरेक्शन है फिर, ये दोनों के मिडिल का, क्योंकि देखो सारा ऑप्शन ही तो उसी तरह से है ना, तो हमें इसी हिसाब से कोई एक आंसर मिलेगा। तो बोलो कौन सा आंसर होगा। नॉर्मली देखो तो इसको नॉर्थ बता सकते थे, लेकिन अ, क्योंकि हमें ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ नहीं पूछा है, आंसर में कॉर्नर वाइज पूछा है, तो कॉर्नर कौन सा बन रहा है वही बता देंगे। तो यहाँ देख के बता सकते हैं ना, ये ईस्ट है, वेस्ट है, नॉर्थ है, साउथ है। बोलो ये अभी कौन सा पोजीशन है, कौन से दो कॉर्नर के, सॉरी कौन से दो साइड के मिडिल में है, वही वाला होगा। बोलो
North west.
North west, north west यानी कि ऑप्शन सी, 43 का ऑप्शन सी। हाँ 43 का ऑप्शन सी।
44 देखो क्या बोला है। Sita starts from a point walk two kilometre towards north ठीक है? तो कोई एक पॉइंट से स्टार्ट करके टू किलोमीटर नॉर्थ में ट्रैवल किया गया है। And walk two kilometre towards north turn towards the right and walk two kilometre फिर ऐसे जाके राइट में two kilometre again and walks what is the direction he is facing now नहीं और एक बार था ना एंड वॉक्स टू किलोमीटर तीन बार है। Sita starts from a point walk two kilometre towards north turn towards her right and walk two kilometre turn right again and walk अच्छा देन राइट अगेन राइट मतलब हो जाएगा नीचे राइट अगेन एंड वॉक अभी पूछा गया है कि what is the direction she is facing now इनका फेस कौन से डायरेक्शन में है? फेस कौन से? ये बैक साइड होगा। फेस कौन से डायरेक्शन में है? ये पूछा जा रहा है।
साउथ।
साउथ। 44 का सी ठीक है, देखते हैं 44 का सी। 45 देखो क्या बोल रहा है यहाँ पर। Shyam was facing east, he walked 5 kilometer forward and after then after turning to his right walked 3 kilometer. तो पहले ईस्ट के side 5 kilometer, then after turning to his right walk 3 kilometer. Right side में जाना है, राइट में जाके 3 किलोमीटर, राइट में 3 किलोमीटर, ये राइट हो गया down side. Again he turn to his right and walk 4 kilometre, फिर राइट साइड जाना है और 4 किलोमीटर मतलब इधर, तो ये हो जाएगा, इससे कम होगा क्योंकि ये 4 किलोमीटर है, तो 4 किलोमीटर राइट में चले गए। After this he turn back, which direction was he facing at that time. अब वो मुड़ गए, ठीक है, मतलब उन्होंने पूरा टर्न कर लिया। तो पहले वो ऐसे खड़े थे तो उनका ये बैक साइड था, ये जो है ये फेसिंग था, ठीक है। अब अगर वो टर्न कर लेते हैं, धीरे धीरे ऐसे टर्न कर लेते हैं तो वो ऐसे हो जाएँगे, ठीक है, तो मतलब जस्ट ऑपोजिट डायरेक्शन हो जाएगा। तो बोलो उनका फेस किधर है, तो अगर टर्न नहीं करते तो फेस जिधर होता है जस्ट उसका ऑपोजिट साइड होगा। बोलो आंसर क्या होगा फिर, है ना, मतलब हमें आंसर क्या पूछ रहा है उसके ऊपर देना है, ठीक है, हमेशा हम लोग का एक जैसा आंसर नहीं होगा। तो अभी इनका फेस किधर है, जस्ट उसका ऑपोजिट साइड होगा अगर वो टर्न कर जाते हैं तो। बोलो
ईस्ट।
हाँ, अभी तो उनका फेस वेस्ट साइड है, तो अगर टर्न कर जाएँगे तो ईस्ट साइड हो जाएगा। तो 45 का ए। 46।
फोर्टी सिक्स में क्या बोला है देखो, Raju is standing facing north, तो नॉर्थ के साइड फेस करके राजू खड़े हैं। He goes thirty metre ahead, वो थर्टी मीटर उसी हिसाब से आगे चले गए, तो नॉर्थ की तरफ फेस करके थे और थर्टी मीटर उसी हिसाब से आगे चले गए। Turn left and goes for fifteen metre, फिर लेफ्ट में मुड़ के फिफ्टीन मीटर, तो लेफ्ट इधर हो जाएगा, फिफ्टीन मीटर चले गए। Now he turns right and goes for fifty metre, फिर राइट में टर्न हो गए। अब इस हिसाब से राइट ऐसे होगा और फिफ्टी मीटर मतलब काफी ज्यादा होगा, तो फिफ्टी मीटर्स हो गया। And finally turns to his right and walk, अब राइट में मुड़ के चलने लगे, मतलब इधर इधर चलने लगे, ठीक है। अच्छा, अब हमें यहाँ पर बोल रहा है in which direction is he heading, अब उनका हेड किधर है, मतलब सीधा बात है फेस ही पूछ रहा है, ठीक है। तो ये, ये कौन सा डायरेक्शन है, अभी वो ऐसे चल रहे हैं तो उनका हेड कौन से डायरेक्शन में है, ये पूछा गया है हम लोग से।
East direction.
East, correct, east direction हो जाएगा। फोर्टी सिक्स का आंसर हो गया बी, ईस्ट। Forty seven, Sanmitra starts from his house and walk three kilometre towards north, तो नॉर्थ के साइड थ्री किलोमीटर, थ्री किलोमीटर थोड़ा कम कर लेते हैं, थ्री किलोमीटर। अच्छा, then he turns right and walk two kilometre, then he turns right and walk two kilometre, ये टू किलोमीटर हो जाएगा, ये थ्री है, ये two kilometre. And then he turns right and walk five kilometre. ऐसे कंडीशन में राइट में टर्न करके फाइव किलोमीटर जाना है, राइट मतलब नीचे की तरफ हो जाएगा, फाइव किलोमीटर मतलब हो जाएगा ये थ्री किलोमीटर को पार करके जाना है, ठीक है, ये फाइव किलोमीटर, ठीक है, ये फाइव किलोमीटर, ये थ्री थोड़ा सा और कम कर देते हैं, अच्छा फाइव किलोमीटर हो गया। अब then he turns right and walk two kilometre, then he turns right, right means इधर हो जाएगा, और टू किलोमीटर मतलब ये पूरा डिस्टेंस इतना टू किलोमीटर। अच्छा, and then again turns right and walk two kilometre, फिर से राइट में, इस कंडीशन में राइट में यानी अप, और फिर टू किलोमीटर, तो ये क्योंकि फुल फाइव किलोमीटर है तो ये टू किलोमीटर, ठीक है, तो ये पूरा रेक्टेंगल बन गया, इधर टू, इधर टू, इधर फाइव और इधर three plus two five kilometre, ठीक है। तो यहाँ पर बोल रहा है कि, अ, two kilometre, which direction is he facing now, अभी उनका फेस कौन से डायरेक्शन में, अभी तो यहाँ पर है तो फेस कौन से डायरेक्शन में है, फेस कौन से डायरेक्शन में है।
बोलो, फेस कौन से डायरेक्शन में? अभी तो वो अपवर्ड में है ना, तो फेस कौन से डायरेक्शन में होगा?
नॉर्थ।
नॉर्थ। तो नॉर्थ का ऑप्शन क्या है? नॉर्थ का ऑप्शन ए। 47 का ए हो गया, ठीक है। 48, 48 का क्वेश्चन जो है थोड़ा सा अलग है, ठीक है, इसको भी ध्यान से देखो। राजू इज रामूज नेबर, ऐसा क्वेश्चन लास्ट क्लास में भी हम लोगों ने किया था, उसी से मिलता जुलता है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या बोला है देखो, Raju is Ramu's neighbour and he stays 100 metre away toward south west. अब यहाँ पर बोल रहा है राजू और रामू दो जो नेबर है, और लेकिन किसके घर से किसका डिस्टेंस बता रहा है, आ, राजू का जो घर है, Raju is Ramu's neighbour and he stays 100 metre away toward south east. South east में उनका घर आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग पहले डायरेक्शन बनाएँगे इस तरह के question, east west north south, क्योंकि जब भी कॉर्नर वाला क्वेश्चन रहेगा तो हम लोग अगर डायरेक्शन नहीं बनाएँगे तो प्रॉब्लम हो जाएगा। अब यहाँ पर क्या बोल रहा है, Raju is Ramu's neighbour, he stays 100 metre away toward south east. South east में 100 मीटर अवे रहते हैं, तो साउथ ईस्ट मतलब इधर हो गया, तो यहाँ से देखेंगे तो साउथ ईस्ट मतलब ये बन जाएगा, ठीक है। ये ले लेते हैं 100 मीटर का डिस्टेंस है, 100 मीटर के डिस्टेंस में ये फिर किसका घर हो जाएगा, यहाँ पर ये पॉइंट जो है ये हम लोग घर बना लेते हैं। तो Raju is Ramu's neighbour, he stays 100 metre away toward south east. तो ये किसका घर हो गया, ये राजू का घर हो गया, क्योंकि राजू जो है वो साउथ ईस्ट में उनका घर है, तो ये वाला किसका घर हो जाएगा, ये रामू का, ठीक है। मैंने ये ऐसे पॉइंट दिखाया जैसे गूगल मैपिंग में रहता है ना उस तरह से। तो देखो Raju is Ramu's neighbour, he stays 100 metre away toward south east. अब ये साउथ ईस्ट में इनका घर है 100 metre away. Venu is Raju's neighbour, अब राजू के नेबर कौन है, राजू के नेबर है Venu, and he stays 100 metre away toward south west. अब वेनु का घर साउथ वेस्ट में 100 मीटर की दूरी पे है, तो यहाँ से राजू के हिसाब से साउथ वेस्ट में, तो राजू के हिसाब से साउथ वेस्ट कैसे हम लोग चेक करेंगे, यहाँ पर हम लोग डायरेक्शन बना लेंगे। ये देखो ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, तो साउथ क्या बोला है, साउथ देख लेते हैं, यहाँ पर साउथ वेस्ट बोला है। साउथ वेस्ट मतलब ये वाले डायरेक्शन, ये वाले डायरेक्शन में 100 मीटर के डिस्टेंस पे, 100 मीटर के डिस्टेंस पे किसका घर है, ये वाला वेनु का घर है। ये मैंने वी से डिनोट कर दिया, ठीक है, वेनु का घर है। अच्छा, अब उसके बाद यहाँ पर के Kedar is Venu's neighbour and he stay 100 metre away towards north west. अब ये नॉर्थ वेस्ट में 100 मीटर, अब यहाँ पर नॉर्थ वेस्ट हमें बनाना पड़ेगा, नॉर्थ वेस्ट। तो ये देखो East west north south. तो नॉर्थ वेस्ट मतलब ये वाला डायरेक्शन, यहाँ से हंड्रेड मीटर हंड्रेड मीटर दूरी पे के केदार का घर है, ठीक है, हंड्रेड मीटर दूरी पे हो गया। अच्छा, नॉर्थ नॉर्थ वेस्ट हो गया। Then where is the position of Kedar home in relation to Ramu. तो अगर रामू के हिसाब से देखे तो इनका घर किधर है, रामू के हिसाब से देखे तो इनका घर किधर है, ठीक है, ये हमें पूछा जा रहा है। रामू के हिसाब से देखो तो इनका घर किधर है, बोलो। अगर रामू के घर से देखे तो ये केदार का घर किधर है, बोलो। रामू का तो डायरेक्शन बना हुआ है ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, तो रामू के हिसाब से देखे तो कौन से डायरेक्शन में, ये वाला घर कौन से डायरेक्शन में है? तो जैसे हम लोगों ने यहाँ पर छोटा छोटा बना, हाँ South west, क्योंकि एक तो मुझे पूरा ऐसे बनाना ही था ना, नहीं तो हम लोग कर नहीं पाते।
South west.
फिर उसके बाद हर एक जगह पे हम लोगों ने डायरेक्शन को दिखाया, और यहाँ पर अगर देखें तो फिर यहाँ से चेक करो साउथ वेस्ट होगा, ठीक है। साउथ वेस्ट मतलब ऑप्शन बी, 48 का ऑप्शन बी, हाँ 48 का ऑप्शन बी हो गया। 49 देखो, 49 में क्या बोल रहे हैं, Ramesh walked three kilometre towards west, तो वेस्ट के साइड थ्री किलोमीटर, ठीक है, तो ये मैंने वेस्ट के साइड थ्री किलोमीटर कर दिया। And turn to his left and walk two kilometre, अब ऐसे जा रहे हैं लेफ्ट में यानी ऊपर, और टू किलोमीटर चले गए। He then turn to his right and walk three kilometre, फिर राइट साइड में थ्री किलोमीटर, ये राइट साइड हो गया three kilometre. Finally he turn to his right again and walk another two kilometre. इस कंडीशन में राइट साइड मतलब नीचे और टू किलोमीटर मतलब लगभग ये फुल जितना डिस्टेंस है उतना ही टू किलोमीटर। अच्छा, in which direction is Ramesh from his starting point now. Starting point से देखो तो ये कौन से डायरेक्शन में, ऐसे देखोगे तो ये दिखेगा साउथ, लेकिन स्टार्टिंग पॉइंट से बोलो कि ये कौन से डायरेक्शन में है, बोलो स्टार्टिंग पॉइंट से कौन से डायरेक्शन में है।
Ma'am south.
Starting point से साउथ, स्टार्टिंग पॉइंट से बोलो, ये तो स्टार्टिंग पॉइंट है ना, स्टार्टिंग पॉइंट से बोलो ये, हाँ स्टार्टिंग पॉइंट से हो गया ईस्ट।
Ma'am east.
ईस्ट मतलब ये वाला 49 का ईस्ट मतलब ए, देखते हैं 49 का ए है कि नहीं। अरे गलत हो गया क्या, 49 का बी है। अच्छा, Ramesh walked 3 kilometre towards west, ओ अच्छा मैंने तो पहले ही गलत कर दिया, थ्री किलोमीटर वेस्ट की जगह मैंने ईस्ट कर दिया ना, इसीलिए थोड़ा सा गलत हो गया। ये ईस्ट अगर होता तो आंसर सही था, थ्री किलोमीटर वेस्ट होगा, ये देखो सही ऐसे होगा, ये गलत इसीलिए हो गया, मैंने थ्री किलोमीटर वेस्ट की जगह ईस्ट में कर दिया। अच्छा three kilometre west turn to his left, अब लेफ्ट में जाना है, ऐसे जाके अगर लेफ्ट में जाना है तो ये लेफ्ट साइड किधर होगा, अप या डाउन? डाउन हो जाएगा, है ना। लेफ्ट में टू किलोमीटर, वही बोला था, मेरा पूरा उल्टा हो गया है, ठीक है। लेफ्ट में two kilometre, then he turn to his right. अब ऐसे जाने के बाद राइट टर्न करना है, मतलब ये इधर हो जाएगा, राइट में फिर तीन किलोमीटर, थ्री किलोमीटर, राइट में फिर थ्री किलोमीटर, यहाँ पर कितना three, finally he turn to his right again and walk to another two kilometre, right मतलब इधर, ठीक है, और टू किलोमीटर। अच्छा अब ये इनका जो डिस्टेंस है स्टार्टिंग पॉइंट से किधर है, फिर से वही क्वेश्चन ही है, लेकिन मैंने तब थोड़ा सा गलत ड्रॉ कर दिया, मैंने पूरा वेस्ट ईस्ट लेके कर दिया। यहाँ से देखो तो ये कौन सा डायरेक्शन है बोलो, ये आंसर नहीं होगा, हाँ जस्ट ऑपोजिट हो जाएगा ना, वेस्ट 49 का बी हो जाएगा।
West.
ये पूरा मतलब मेरा ड्रॉ थोड़ा सा गलत हो गया, ठीक है। अब लेकिन अगर क्वेश्चन ऐसा होता है ईस्ट साइड तो फिर ये आंसर होगा, इसलिए मैंने इसको काटा नहीं है, ठीक है। क्वेश्चन यही वाला आएगा ऐसा जरूरी नहीं है, हम लोग तो सिर्फ पैटर्न वाइज प्रैक्टिस कर सकते हैं। फिफ्टी, अच्छा फोर्टी नाइन का फिर आंसर क्या हुआ फाइनली, बी हुआ ना, चेक कर लेते हैं, बी, हम्म फिफ्टी। अच्छा देखो फिफ्टी में क्या बोला है, Deepa starts walking north, uh, north towards and after a while she turns to her right. तो पहले नॉर्थ में गई फिर राइट में टर्न हो गया, तो नॉर्थ डिस्टेंस तो कुछ नहीं बोला है, फिर राइट, राइट जाना है मतलब इधर हो जाएगा, ठीक है, फिर राइट में टर्न हो गई। अच्छा after walking some distance she turns to his left and walk a distance of one kilometre. फिर लेफ्ट में जाके, लेफ्ट मतलब इधर हो जाएगा वन किलोमीटर, सपोज ये अगर वन किलोमीटर है, लेफ्ट में जाके वन किलोमीटर चली, she turns, she then turns, ये टर्न्स होगा टू हर लेफ्ट अगेन, फिर लेफ्ट साइड में, लेफ्ट साइड मतलब इधर टर्न करना है, ठीक है, लेफ्ट साइड मतलब इधर टर्न करना है। In which direction she moving now, अभी वो कौन से डायरेक्शन में मूव कर रही है बोलो, ये कौन सा डायरेक्शन है? अगर ये लेफ्ट टर्न के बाद पूछा जा रहा है कि कौन से डायरेक्शन में मूव कर रही है, बोलो कौन सा डायरेक्शन होगा?
West.
वेस्ट, करेक्ट। तो फिफ्टी का वेस्ट मतलब ऑप्शन हो जाएगा हम लोग का बी, देखते हैं बी, ठीक है। अच्छा फिफ्टी के बाद फिफ्टी वन।
51 में क्या बोला है देखो, Raman starts walking in the morning facing the sun, मतलब ईस्ट के साइड। जब ऐसा हमें दिया हुआ है लैंग्वेज में, हमें समझ लेना चाहिए कि मॉर्निंग में है तो सन के साइड फेस, अगर ये इवनिंग होता तो ये वेस्ट हो जाता, ठीक है। After sometimes he turn to his left, later again he turn to his left, अच्छा दो बार लेफ्ट, तो ऐसे जाने के बाद लेफ्ट मतलब अप साइड होगा और ऐसे में फिर लेफ्ट मतलब इधर हो जाएगा, ठीक है, फिर लेफ्ट में चलेगा। At what direction is Raman moving now, अभी वो कौन से डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं, तो बोलो सेम ही है, यही वाला क्वेश्चन हो गया लगभग। बोलो कौन से डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं, बस ये चीज नहीं है, आंसर सेम ही होगा ना, डायरेक्शन तो यही वाला है, आंसर क्या होगा, वेस्ट ही होगा, सिर्फ इसमें ये वाला नहीं था। तो देख लेते हैं, वेस्ट मतलब बी, 51 का बी चेक करते हैं, 51 का बी, अच्छा 52, अच्छा 52 में क्या बोला है देखो, Kamal starts walking towards north then turns left, north के साइड गए फिर लेफ्ट टर्न हो गए, नॉर्थ के साइड गए फिर लेफ्ट मतलब इधर, फिर लेफ्ट टर्न हो गए and cover some distance then he turns right and walk, फिर राइट में जाके कुछ देर चले, फिर राइट में जाके कुछ, राइट मतलब ऊपर हो जाएगा। After some times he turn to his right and then turn left, अच्छा फिर राइट uh, में मुड़ के फिर लेफ्ट, ठीक है, ऐसे सिचुएशन में राइट जाना है मतलब ये, फिर लेफ्ट जाना है, ऐसे इधर ऐसे है तो ये हो गया ना फेस, तो लेफ्ट जाना है मतलब ये ऊपर की तरफ हो जाएगा, ऐसे कोई खड़ा है, ठीक है, ये इधर फेस है तो लेफ्ट मतलब ऊपर की तरफ जाना पड़ेगा। In which direction Kamal is walking now, अभी वो कौन से डायरेक्शन में चल रहे हैं, ये कौन सा डायरेक्शन है बोलो, ये कौन सा डायरेक्शन, नॉर्थ, करेक्ट, नॉर्थ होगा।
North.
तो 52 का ऑप्शन सी, ठीक है, 52 का ऑप्शन सी। अच्छा 53, X walk southwards, south के side and then turns right, तो साउथ मतलब नीचे की तरफ आए, ऐसे है, ऐसे अगर कोई आ रहा है तो हमारे फेस टू फेस खड़ा है, फेस टू फेस मतलब आ, फिर राइट टर्न लेने का मतलब हम लोग अपने लेफ्ट साइड में इसको ड्रॉ करेंगे, ठीक है, लेफ्ट साइड में हो जाएगा हम लोगों का। अच्छा इसके बाद then then left and then right, फिर लेफ्ट और राइट ऐसे है, लेफ्ट मतलब नीचे के तरफ और ऐसे सिचुएशन में राइट मतलब फिर से इधर हो जाएगा, ठीक है, राइट मतलब फिर से इधर हो जाएगा। In which direction is he moving now, अब ये कौन सा डायरेक्शन है, उसी तरफ मूव कर रहे हैं तो यही डायरेक्शन पूछ रहा है, बोलो ये कौन सा डायरेक्शन है, ऐसे चले फिर ऐसे वेस्ट, करेक्ट, वेस्ट हो जाएगा, वेस्ट मतलब ऑप्शन सी, वेस्ट मतलब ऑप्शन सी, तो 53 का सी, ठीक है।
West.
और लास्ट क्वेश्चन 54।
54 में क्या बोला है देखो, a man started to walk east. अच्छा, ईस्ट के तरफ वो चल रहे थे, ठीक है। After moving a distance he turn to his right. अब इस सिचुएशन में वो राइट में टर्न करने वाले हैं, मतलब राइट मतलब अब इनका फेस ऐसा है तो राइट मतलब इधर हो जाएगा ना, फेस इधर है, अगर किसी का फेस इधर है, कोई ऐसे खड़ा है तो ये राइट साइड मतलब नीचे के साइड हो जाता है, ठीक है, तो ये राइट साइड हो गया। अच्छा, then he turn to his right, after moving a distance he turn to his right again. अब ऐसे सिचुएशन में फिर से राइट मतलब ये ऐसे हैं, इनका फेस हमारे फेस के साथ है तो हम लोग का लेफ्ट साइड इनका राइट हो जाएगा, मतलब इधर टर्न कर जाएँगे, ठीक है। After moving a little he turn in the end to his left, तो लेफ्ट में इसके बाद टर्न कर रहे हैं, ऐसा है कोई तो लेफ्ट में टर्न करना है तो इसका मतलब नीचे के साइड, ठीक है, लेफ्ट में टर्न करके पूछा क्या है, in which direction was he going now, अभी वो कौन से डायरेक्शन में जा रहे हैं, मतलब ये वाला डायरेक्शन पूछ रहा है क्योंकि वो अभी ऐसे चल रहे हैं। In which direction is he going now, बोलो ये कौन सा डायरेक्शन है,
South.
नॉर्थ, सॉरी साउथ, साउथ हो जाएगा, मतलब बी, साउथ मतलब बी। चलो देखते हैं फिफ्टी फोर का, फिफ्टी फोर था ना, हाँ फिफ्टी फोर का बी, ठीक है, फिफ्टी फोर का बी हो गया। तो देखो ये, ये हम लोग का कंप्लीट हो गया। तो देखो इसमें तुम लोग को करना क्या है, मेनली तुम लोग को ये डायरेक्शंस, अ, समझना पड़ेगा कि ईस्ट वेस्ट, अगर फेस इधर है तो हैंड्स के द-, मतलब कौन सा हैंड राइट हो रहा है लेफ्ट हो रहा है, उस हिसाब से हमें डायरेक्शंस बनाते जाने करने, ठीक है। तो एक बार तो मैंने करवा दिया, तुम लोग को क्या करना है, सारा क्वेश्चन को खुद बिना कॉपी चेक किए हुए खुद से पूरा बना के देखना है कि आंसर क्या हो रहा है, ठीक है। तो तुम लोग का पूरा प्रैक्टिस हो जाएगा। बहुत सारा क्वेश्चन है 54 तक, अगर फिर से एक बार अभी कर लोगे मतलब इसी वीक के अंदर, तो फिर भूलोगे नहीं, ठीक है। तो नेक्स्ट क्लास में हम लोग नया कोई टॉपिक स्टार्ट करेंगे, ठीक है। ये वाला हम लोग का कंप्लीट हो गया और इसका जो लेक्चर 1 है ये हम सैनन को भेज देंगे, ठीक है।
Yes ma'am.